में थोड़ा इंटरेस्ट मेरा रिड्यूस होता गया एंड इधर चीज़ें गई। I got failed in twelfth twelfth fail हूँ मैं। <laughs> फिजिक्स में मेरी कंपार्टमेंट आ गई थी।
मैं फिफ्थ फेल हुआ हूँ। मैंने अभी तक कभी पब्लिक प्लेटफॉर्म पे नहीं बताया, मैं फिफ्थ में फेल हुआ था एक बारी।
बट ये जो थॉट प्रोसेस बिल्ड हुआ ना मेरी आ, मेरे दिमाग में बचपन से कि नौकरी के पीछे नहीं भागना है तो that lets me ठीक कि मुझे कुछ ना कुछ करना है जिससे मैं कुछ बड़ा कर सकूँ नौकरी नौकरी ना करूँ। वो वो नोटबंदी की वजह से जो हमारी फाइनेंशियल रीढ़ की हड्डी है ना वो टूट गई। लाइक फादर वाज लाइक बहुत डिप्रेस्ड कि हाँ घर में पैसे नहीं है नौकरी क्योंकि मेरे पापा बोलते थे ना कि चिंता पे डिस्कशन करोगे तो कुछ नहीं होगा, समाधान पे डिस्कशन करोगे तो कुछ ना कुछ कर लोगे, राइट? तो सॉल्यूशन ओरिएंटेड आपको टेंशन लेना है। बहुत सारे लोग बोलते हैं बहुत प्रेशर है, बहुत प्रेशर है, बहुत टेंशन है जीवन। अरे भाई सॉल्यूशन ढूंढो ना उसका कि क्या और उस पर काम करो।
घर छोड़ दिया।
मैंने प्रॉपर एक घर छोड़ दिया, प्रॉपर चिट्ठी लिखी कि
तो वो उसके अंदर घर वालों का क्या था कि मतलब कि घर क्यों छोड़ दिया?
अब मैं बड़ा आदमी बन के ही घर आऊंगा, ऐसा <laughs> वो चिट्ठी आज ही मम्मी ने रखी हुई है। पीछे सब कुछ खत्म हो चुका है मेरा, अब आगे का क्या, जॉब मुझे करनी नहीं है कि ये देयर आर लॉट ऑफ जो न्यू कमर है ना, और खासकर बच्चे इंस्टाग्राम और यूट्यूब से हो, हो क्या रहा है कि बड़े बड़े एमटीएम देख के उनको उनको लगता है कि trading इज ईजी, और वो अपने स्कूल की फीस लेकर के, कॉलेज की फीस लेकर के trading में डाल देते हैं और लॉसेस हो जाता है और डिप्रेस हो।
हम्म। हम्म।
मतलब लिटरली इंस्टाग्राम पे मेरे पास सौ से ज़्यादा मैसेज आए कि सर मैंने trading का मेरा ये हो गया, मैंने पापा के पैसे उड़ा दिए, अब मैं सुसाइड करने वाला हूँ, ये हूँ मैं। हम क्या कर सकते हैं भाई? फिर धीरे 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 ऑप्शंस इंट्रोड्यूस हुआ लाइफ में। कोई कोई बड़ा प्लेयर बायर तो नहीं है ना, आप भी इस चीज़ को मानते हो कि option buying नहीं करते हैं। ये सबके साथ होता है, कोई आके ही नहीं बोल सकता नहीं Kundan तुम गलत बोल रहे हो, क्योंकि देखा है यार, सात साल हो गए, देखा है, हर तरह का मार्केट देखा है। In the way, I am on the way, process में हूँ, दैट इज वेगा ट्रेडर। यार बस एक चीज़ बोलूंगा कि जब भी मेंटर वाली बात आती है ना, तो एक चीज़ याद रखो, दो तरह के लोग आएंगे। एक जो आपको अपना पैसा दिखाएंगे, अपना लाइफस्टाइल दिखाएंगे, अपना बड़ा बड़ा एमटीएम दिखाएंगे, राइट, और मतलब फुल ऑन शो ऑफ, बड़ी महंगी कार्स दिखाएंगे, और उससे वो आपको ल्योर करेंगे कि देखो हमने ये करा है, तुम भी कर सकते हो, हमारा कोर्स ज्वाइन करो। एक वो है, और दूसरा वो सिर्फ अपना काम दिखाएगा कि वो अपने ट्रेड शेयर करेगा, वो अपना, वो आपको यूट्यूब पे सिखाएगा, वो शो ऑफ में बिलीव नहीं रख रहा है।
Welcome everybody. Today we have with us trading scholar Kundan. Uh, for your information, he is coming here for the fourth episode of Traders Unabridged. Unabridged मतलब it is uncut, unfiltered content. आपकी इंफॉर्मेशन के लिए आप लोगों को बता दूं दैट अपना जो मेजर पॉडकास्ट है ट्रेडर्स टॉक का, we have already done it. It will be releasing in one और two weeks with you guys, where he will be sharing his strategy, जहाँ पे मैंने Kundan को स्पेसिफिकली रिक्वेस्ट किया था कि हमें एक ऐसी स्ट्रेटजी दो जिससे हमारे व्यूअर्स डायरेक्टली जाके प्रॉफिट कमा सके with minimum risk, and he has given us a recipe जहाँ से आराम से कोई भी ट्रेडर साल का 20-24% बड़े आराम से बना सकता है विदाउट एनी रिस्क।
Beyond that I wanted to understand कि Kundan एक्चुअल में Kundan बना कैसे, how he went from a normal boy and to go on trading into the market. So welcome Kundan, how are you?
Thank you so much Rohit भाई एंड सीरियसली मतलब I can not explain in words कि uh, मेरे जैसा एक लड़का जो एक गाँव में रहता है, एक एक इंटरव्यू दिया और उसके बाद को uh, उसके बाद you connected with me and आपको आपने मुझे सामने से बोला कि एक और शूट करना है, आपकी पर्सनल स्टोरी जाननी है। तो ये मेरे लिए भी बहुत बड़ी बात है। मैंने कभी नहीं सोचा था कि मेरी मेरी भी स्टोरी सुनने में या मतलब कुछ ऐसा करूँगा कि कुछ लोग देखेंगे या सुनना पसंद करेंगे। तो thanks a lot for this opportunity कि ये ये प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कराने के लिए एंड लोगों तक जो आप वैल्यू दे रहे हो that is very great. So thanks a lot, I am very grateful for you.
Pleasure is all mine. I tell you the reason कि मैं ये सीरीज़ क्यों कर रहा हूँ, टू बी वेरी फ्रैंक, ठीक है। व्यूअर्स के लिए कम, मैं अपने लिए ये सीरीज़ ज़्यादा कर रहा हूँ because once I came into the public life on Twitter, social media, YouTube, Instagram, everything, uh, I came in contact with a lot of traders, ठीक है, and every trader was different, every trader has something unique to offer, uh, but जो एक ग्राइंड uh, होती है ना, वो सबकी थी, ठीक है।
Correct,
मेरी ग्राइंड डिफरेंट है, आपकी ग्राइंड जो है वो थोड़ी सी डिफरेंट है, ठीक है, किसी और की है उसकी और डिफरेंट है, ठीक है, बट कुछ कॉमनैलिटीज़ हर जगह पे निकलती हैं, ठीक है। आज भी मैं अपने ऑफिस में बैठता हूँ तो there are people who come to me and tell कि सर हमने trading करनी है, कैसे स्टार्ट करें, ठीक है। एंड एक बेसिक क्यूरोसिटी होती है यार कि अगर ये बंदा आज इस जगह पे है, कैसे पहुँचा है, how was the journey, ठीक है। हम जब अपने टाइम पे trading करते थे, uh, मैं ये बात बहुत बारी पहले बता चुका हूँ, I don't want to tell it again and again, but still for the people who are watching it first for the first time, हमारे पास सिर्फ एक फॉरम्स होते थे उस टाइम पे, internet was not so much prevalent, ठीक है। So to find some real time mentor who can tell you what to do was very difficult.
correct,
But आज के टाइम पे with this social media, everybody is so much connected, we can really look to the success stories and हम लोग उनकी लाइफ के ऊपर लुक करके देख सकते हैं कि यार क्या कॉमन फैक्टर्स हैं। It is not only happening with me, it happened with everybody. That is why I wanted to know about you कि how was your early life, ठीक है, before you wanted to come into trading, what is it you aspired for, and then how did you get started into trading itself? That is my question.
ठीक है। तो मैं <clears throat> स्टार्ट कैसे हुआ trading, मेरे दिमाग में आया कैसे, मैं उसके बारे में थोड़ा बताता हूँ। मेरे फादर ने ट्वेंटी दो हज़ार ग्यारह में उनके एक पार्टनर थे अभिनव चौरसिया, ठीक है, यहीं पे मेरे मतलब डिस्ट्रिक्ट में ही, तो वो उन्होंने कमोडिटी trading स्टार्ट करी, लाइक वो करते थे जहाँ से भी सीखा, मुझे नहीं पता। तो वहाँ से फिर फादर के वो लाइक वो लोग बिजनेस पार्टनर बने एंड then वहाँ से ये लोगों ने, पापा trading नहीं करते थे बेसिकली, उनका एक फंड मैनेजमेंट टाइप था एंड छोटे लेवल पे वो लोग काम करते थे। उस टाइम पे घर पे एक होता ना सोर्स ऑफ इनकम, अच्छे पैसे आ रहे थे, तो आपको अच्छे पैसे आ रहे हैं और घर पे बात हो रही है, कोई आता था तो पता चल जाता। तो मैंने पूछा, लाइक ऑब्वियसली मैं उस टाइम पे 2011 में कितने साल का हूँगा, तेरह चौदह साल, चौदह पंद्रह साल का। तो मुझे पता था कि trading करके कुछ होता है और इससे अच्छा पैसा आ रहा है घर में, राइट, बस इतना पता था, क्या होता है कैसे तो लिटरली मुझे नहीं पता। तो फिर वो एक पहला इंट्रोडक्शन होता है ना आपके दिमाग में, पहला फीड आना, तो वो हुआ मेरे फादर के थ्रू एंड वो उस बिजनेस के थ्रू। उसके बाद देन मैं थोड़ा सा मेरे मेरे फादर ने ना, मैं थोड़ा सा अपना स्टोरी बताता हूँ पहले। मेरे फादर ने बचपन से मुझे ये सिखाया है कि बेटा लाइफ में ना नौकरी नहीं करनी है, नौकर नहीं बनना है, ठीक है।
Okay.
और पढ़ाई लिखाई से जैसे जनरली अदर बाकी लोगों के पेरेंट्स क्या बोलते हैं, बेटा पढ़ो लिखो नौकरी करो, पढ़ोगे लिखोगे तो नौकरी नहीं मिलेगी, कोई बाप अपनी बेटी नहीं देगा, and all and all, right. But मेरे फादर कहते थे कि बेटा पढ़ लिख के ना नौकर ही बनोगे, ठीक है। तो जो रियल ज्ञान, जो रियल नॉलेज है ना, वो प्रैक्टिकल लाइफ में है, वो व्यवहारिक ज्ञान उसको बोलते थे कि आप अपनी पर्सनालिटी डेवलप करो, स्किल डेवलप करो, पढ़ाई लिखाई में कुछ खास रखा नहीं और तुमको नौकर बनना ही नहीं है, राइट। ये ये बात वो एट्थ क्लास से मेरे दिमाग में फीड कर रहे हैं। मैं एट्थ क्लास का तब से क्लास टेंथ तक मैंने rich dad poor dad, business school, Robert Kiyosaki की वो effective seven effective habits of effective people, ऐसा कुछ बुक है, हाँ।
Highly effective people, या 7 हैबिट्स ऑफ हाईली इफेक्टिव
तो ये सारी बुक मैंने क्लास, हाँ, ये सारी बुक्स मैंने क्लास टेंथ में पढ़ ली और वो फादर ने बोला कि ये पढ़, तू एग्जाम में फेल हो जा, मेरे को फर्क नहीं पड़ता, लेकिन ये सारी चीज़ें पढ़ना है तुझे। तो मैं पढ़ता था, उतना द, दस क्लास का बच्चा क्या ही समझेगा, बट एक होता है ना कुछ ना कुछ तो सबकॉन्शियस माइंड में आपके जाता है, राइट। तो वो एक माइंडसेट था एंड दैट इज़ वाई मतलब पढ़ाई में थोड़ा इंटरेस्ट मेरा रिड्यूस होता गया एंड इधर चीज़ें गई। I got failed in twelfth, twelfth fail हूँ मैं, <laughs> फिजिक्स में मेरी कंपार्टमेंट आ गई थी।
मैं फिफ्थ फेल हुआ हूँ। मैंने अभी तक कभी पब्लिक प्लेटफॉर्म पे नहीं बताया, मैं फिफ्थ में फेल हुआ था एक बारी।
<laughs> फिफ्थ में तो फिर भी ठीक चलता है ना, मतलब उतने आपकी सोसाइटी आपका फोकस, हाँ सोसाइटी उतना हाँ सोसाइटी उतना एक्सपेक्ट नहीं करती, लेकिन आप जब ट्वेल्थ में फेल हो जाते हो सारे मतलब रिलेटिव्स आसपास के लोग, अरे आपका लड़का फेल हो गया एंड ऑल, बट पापा वाज सो चिल कि ठीक है कोई बात नहीं, फेल हो गया, तेरे को पढ़ना है पढ़, नहीं पढ़ना मत पढ़।
That is what I am telling you, that is what I am telling you.
बट स्टिल मेरे को था नहीं यार, वो थ्री इडियट्स वाली याद आती है ना, वो एक बोलता है कि पीठ पीछे मतलब पूरे शहर में इज्जत है लेकिन पीठ पीछे लोग अंगूठा छाप बोलते हैं, तो मेरे को वो नहीं करना था, तो बोला नहीं पढ़ाई तो करनी है, तो देन पढ़ाई की।
बट ये जो थॉट प्रोसेस बिल्ड हुआ ना मेरी आ, मेरे दिमाग में बचपन से कि नौकरी के पीछे नहीं भागना है, तो that lets me ठीक कि मुझे कुछ ना कुछ करना है जिससे मैं कुछ बड़ा कर सकूँ, नौकरी नौकरी ना करूँ। तो मैं फिर से ट्वेल्थ दिया। ट्वेल्थ देने के बाद I got around 88% in my twelfth and उसकी वजह से I got admission in D U, Delhi University, Shri Venkateswara college है सत्य निकेतन में, साउथ कैंपस में, एंड वहाँ से मेरा ग्रेजुएशन स्टार्ट हुआ। बट अगेन वही चीज़ की पढ़ाई में इंटरेस्ट था नहीं उतना खास, एंड पढ़ाई लिखाई करके नौकरी ही नौकरी ही लोग करते हैं, तो वो था नहीं, तो मेरे को कुछ तो करना था। तो एक मेरा क्लोज फ्रेंड, बचपन का फ्रेंड था, हमने हमने सोचा, और बा बीच में ना इससे पहले फादर का लाइक trading के बाद फादर का जो बिजनेस था वो माइक्रो फाइनेंस का था, राइट। तो और 2016 में जब नोटबंदी हुई तो वहाँ पे पापा का करीब करीब 40 से 50 लाख जो इन्वेस्टमेंट थी ना वो कोलैप्स कर गया, लाइक मार्केट में किसी को पैसे ही नहीं देने के लिए। तो वो वो नोटबंदी की वजह से जो हमारी फाइनेंशियल रीढ़ की हड्डी है ना वो टूट गई। लाइक फादर वाज लाइक बहुत डिप्रेस्ड कि हाँ घर में पैसे नहीं है एंड ऑल, एंड वो मुझे सोचने मजबूर कर दिया कि I have to take responsibility, मुझे कुछ तो करना पड़ेगा, जब नौकरी करनी नहीं है कुछ तो करना ही पड़ेगा। 2016 की बात है। देन मेरा एक और फ्रेंड है, I won't name him, but उसके साथ हमने सोचा कि यार अपन ने ना रेस्टोरेंट स्टार्ट करते हैं। मेरे लोकेलिटीज़ में एक नया पेट्रोल पंप बन रहा था, मतलब वो पास हो गया था, तो अपने सोचा कि एक होटल डालेंगे पेट्रोल पंप के <laughs> बगल में और अच्छे पैसे बनेंगे। एंड ये 2016 की बात है, आज से करीब करीब आठ साल पहले, ट्वेंटी वन ईयर्स का हूँगा मैं, ट्वेंटी हाँ बीस साल का हूँगा मैं, हाँ उन्नीस उन्नीस साल का था मैं एक्चुअली, अभी मैं छब्बीस सत्ताईस का हुआ था। तो वहाँ से हमने सोचा कि रेस्टोरेंट करते हैं। फिर हमने मैंने दो two point four lakh rupees invest किए और वो अपने क्रेडिट पे मैंने पैसे लिए, पापा से एक रुपया नहीं लिया था, चालीस हज़ार रुपये शायद पापा ने दिया था, बाकी दो लाख रुपए मैंने दोस्तों से, रिलेटिव से, नाना से, मामा से ऐसे करके लिया कि पैसे डालने हैं, घर से सारा पैसा लेके हम होटल में डाल दिए। एंड बट उस उस टाइम पे मैं एडमिशन हो चुका था मेरे डीयू में, ठीक है, 2016 में मैंने एडमिशन लिया था। तो हमारी ये बात हुई थी कि अपने आ, मैं अभी ग्रेजुएशन कर रहा हूँ, ग्रेजुएशन करके आऊँगा तो फुल फ्लेज्ड यहाँ पे काम करूँगा, बीच बीच में मैं आता रहूँगा, तुम साथ में करो। एंड मेरा कजिन भाई है वो भी यहाँ पे बैठ के ये होटल चलाएगा। But somehow after eight to nine months होता ना पार्टनरशिप में चीज़ें चलती नहीं है, राइट। और मैं वहाँ पे था, थोड़ी चीज़ें पर्सनल लेवल पे थोड़ी बिगड़ी, देन वो बिजनेस मेरा, मैं वहाँ से बाहर हो गया, वो होता ना ट्यूनिंग नहीं बैठी। दैट वाज द टाइम की uh, लगा it was my first heart break you you can say कि जिसके साथ बारह साल से आप दोस्त हो, लाइक चड्डी बड्डी टाइप, सारे कर्म कांड करे हैं एंड कुछ कुछ पैसों के लिए या जो भी रीजन से चीज़ें खराब गई। तो मेरा फर्स्ट हार्ट ब्रेक था कह सकते हो, और मैं दो दिन खूब रोया, लाइक लिटरली।
ये, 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 ये कर्म कांड मैंने पूछने हैं सारे के सारे।
ठीक है, पूछ लेना, कोई इशू नहीं है। ठीक है, तो मतलब ऑब्वियसली बचपन से हम साथ में थे, बहुत कर्म कांड करे थे, बट वो कुछ पैसों की वजह से चीज़ें थोड़ी अ, वो हो गई, सही नहीं, ठीक है, मैं I I don't blame anyone, it's it happens right. पैसा ऐसी चीज़ है कि अच्छे अच्छे रिश्ते ख़राब कर देता है। बट वो पहला मेरा हार्ट ब्रेक था कि यार मैं ये मानता हूँ वो हार्ट ब्रेक पैसे के लिए नहीं था। मैं ये मानता हूँ ना कि सारी चीज़ें आपका नाम, आपका कास्ट, आपका, आपके पास कितने पैसे हो गए, वो ऊपर से आता है, राइट। वो आप भगवान देते हैं, आप पैदा होते हो जिस घर में, लेकिन जो दोस्ती होती है ना वो आप कमाते हो, अपने कर्मों से कमाते हो, अपने एफर्ट से, अपना टाइम दे करके, अपना सब कुछ इन्वेस्ट करके वो अर्न किया है। और वो मेरी बारह साल की दोस्ती थी। वो जब ख़त्म हुआ ना तो बहुत तकलीफ हुई। मतलब ये बात मैंने आज तक उसको भी नहीं बोली है कि हाँ वो मेरे लिए हार्ड, मैं आज बोल रहा हूँ, शायद अगर वो देखेगा तो जो भी है, बट स्टिल अच्छा लड़का है, अभी भी मैं उसको आई रिस्पेक्ट हिम। तो वो पहला हार्ट ब्रेक था। और मेरे लाइफ में एक रहा है ना कि मैं दुखी होता हूँ, ऑब्वियसली सभी होते हैं, बट मेरा है कि रो, दो दिन खूब रो लो, लेकिन तीसरे दिन से you have to work on the solution. Problem हो गई, दुखी हो लिए, जितना दुखी होना है हो लो दो दिन में, बट सॉल्यूशन पे काम करना पड़ेगा। क्योंकि मेरे पापा बोलते थे ना कि चिंता पे डिस्कशन करोगे तो कुछ नहीं होगा, समाधान पे डिस्कशन करोगे तो कुछ ना कुछ कर लोगे, राइट। तो सॉल्यूशन ओरिएंटेड आपको टेंशन लेना है। बहुत सारे लोग बोलते हैं बहुत प्रेशर है, बहुत प्रेशर है, बहुत टेंशन है जीवन। अरे भाई सॉल्यूशन ढूंढो ना उसका कि क्या और उस पर काम करो, राइट। तो that was my mindset at that time. और दो दिन मैं रोया, उसके बाद फिर I started again एक और चीज़। उस टाइम पे ना यूट्यूब जस्ट स्टार्ट हुआ था एंड पोएट्री का थोड़ा सा मुझे शौक है पहले से, ठीक है। और दो तीन चैनल्स थे जो लाइक पोएट को बुलाते थे, रिकॉर्ड करते थे एंड वीडियोस वहाँ पे अपलोड करते थे। तो और मेरे को ये एडिटिंग और ये सारी चीज़ में शुरू से इंटरेस्ट रहा है, तो मैंने बोला कि ये करते हैं, ठीक है। तो दो दिन बाद अभी तो, और ये कम इन्वेस्टमेंट में भी हो जाएगी। तो दो दिन बाद अगेन मेरे एक और बेस्ट फ्रेंड को मैंने कॉल किया कि भाई I have a plan, let's do this and I want to do with you, क्योंकि uh, मतलब I believe in you and तू मेरा बचपन का दोस्त, वो भी अगेन बचपन का दोस्त, ठीक है।
वो वीडियोस अभी भी पड़े हुए हैं इंटरनेट पे क्या?
नहीं अभी सुनो तो, अभी तो कहानी शुरू हुई है।
हाय हाय।
ठीक है, तो अ, हमने स्टार्ट करा, तो हम गए बनारस गए, मैं बनारस से हूँ तो मैं बनारस गया। बनारस में अपने सोलह दिन में रहा वहाँ पे। पापा से मैंने पैसे लिए छब्बीस सौ चालीस रुपये। उन्होंने बोले कि देख बेटा आखिरी पैसे हैं मेरे पास, अब पैसे नहीं बचे हैं, जो भी था रेस्टोरेंट में दे दिया, वहाँ पे तेरा बर्बाद हो गया जो भी है एंड सारी चीज़ें, अब ये मेरे पास आखिरी पैसे, इसके बाद पैसे नहीं है मेरे पास, तू अपना देख ले।
अच्छा।
मैं क्या वो पैसे छब्बीस सौ चालीस ले रुपये लेके मैं बेचू हॉस्टल में खाना खाता था। एंड हम दिन भर रूम वो लाइक एक स्टूडियो देखना पड़ेगा ना जहाँ पे सारा सेटअप होगा, हमने वो देखा, फिर कैमरा एक दोस्त से उधार लिया, सारी चीज़ें हो गई, लोगो बनाने के लिए दे दिया। इवन हम एक स्पॉन्सर भी लिया, जिस कोचिंग में मैं पढ़ता था ना ट्वेल्थ में, उन्हीं टीचर के पास गया कि सर स्पॉन्सर कर दो यार, पंद्रह हज़ार रुपये दे दो, हम आपका बैनर लगा देंगे, पावर्ड बाई रख देंगे। मेरा दिमाग है पहले से इस सब चीज़ों में काम चलता, मतलब दिमाग चलता था। तो ही वॉज रेडी टू, वो मुझे पर्सनली जानते भी थे कि हाउ आई एम, तो बोला ठीक है Kundan I support you, पंद्रह हज़ार रुपये मैं तुझे दे दूंगा। सारा शॉर्ट था।
उस टाइम पे अ, एक मेरी फीमेल फ्रेंड थी, तो मैं उनसे थोड़ा लाइक होता ना आप दिन भर बात करते हो, सारी चीज़ें करते हो, फिर आप रात आप रात को 10 से 11 बजे आते हो, तो थोड़ा आप कनेक्ट करते हो, राइट? तो मैं कनेक्ट करता ना, ना, I am I am single.
You are not married right now? अभी तो सिंगल हो।
हाँ, ठीक है। तो फीमेल फ्रेंड थी तो नहीं <laughs> सिंगल बोला तो सिंगल ठीक है, सिंगल ही हूँ।
गर्लफ्रेंड है? मैं पहले कंफर्म कर रहा हूँ because my third question is female friend थी कि गर्लफ्रेंड थी उस टाइम पे?
नहीं, उस टाइम पे फीमेल फ्रेंड थी। आई वांट अ, कि गर्ल फीमेल फ्रेंड थी। एक होता है ना कि लाइक अफेक्शन था, काइंड अफेक्शन भी नहीं, मतलब फीलिंग्स नहीं थी उस टाइम पे, कुछ क्लैरिटी नहीं थी कि व्हाट्स इज़, बट एक होता है ना आप बॉन्ड होता है थोड़ा, तो वो श-
2016, 17, 18 का जो टाइम था मोबाइल की दुनिया के अंदर, वो एक डिफरेंट तरह का टाइम था।
हम्म, हम्म। हम्म, उस टाइम पे उतना इंस्टाग्राम वगैरह नहीं था।
उस वो डिफरेंट तरह का टाइम था, ठीक है। उस टाइम पे एसएमएस पैक्स होते थे, ठीक है, उसके ऊपर चैटिंग होती थी, ठीक है।
हाँ। <laughs>
उस टाइम
हमने उसमें भी चैप्टिंग करी बहुत, बहुत, बहुत।
उस टाइम पे गूगल चैट होता था, व्हाट्सएप था, गूगल चैट होता था उस टाइम पे, ठीक है।
नहीं, व्हाट्सएप था, हाँ। हाँ। हाँ।
I still remember we used to use old G talk. Anyways, फिर क्या हुआ?
हम्म, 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 हम्म। तो यही हुआ। तो मतलब मैं बात करता था ना, तो दोस्त, जिस दोस्त के साथ मैं ये बिजनेस स्टार्ट कर रहा था, तो उसको ये लगता था कि तू आके कनेक्ट करने लगता उधर, अपने डिस्कस करते हैं कि आगे कैसे क्या करना है। But I was the one जो रिकॉर्डिंग का मेरा जिम्मा था, बातचीत मुझे करना था, पोएट्री में इंटरेस्ट मेरा था। He was just investing twenty to thirty thousand rupees initially. तो मैं बोला यार मेरे को करना है, मैं लोगो बना के मैं हो गया, टेंशन मत ले, अब दिन भर तो काम किया ना, शाम को तो छोड़ दे। राइट, तो थोड़ा सा वहाँ पे जो भी रीज़न रहा वहाँ पे भी मतलब चीज़ें नहीं हुई, सही नहीं हुई। एंड फाइनली जब सब कुछ क्लियर करके सारा रूम का रेंट का बयाना एडवांस दे करके हम, मैं घर आया, बोला कि सा-, हमने इवन 90 पोएट्स को एनरोल कर लिया था कि भाई इस दिन शूट होना है और 3 दिन तक लगातार, लगातार शूट है, मतलब 90 पोएट्स ने हमें साथ पचास-पचास रुपए हम उस समय चार्ज कर रहे थे। तो ये भी हो गया था कि हो जाएगा, हमने सब कनेक्ट किया, सारे बेच चुके लड़ गए थे।
यार एक बात नहीं मेरे को समझ में आई,
हाँ बताओ।
पोइट्री में ऐसा क्या स्कोप दिख गया?
नहीं देखो, मैं उसके पीछे भी एक कहानी बताता हूँ। अ, 2016 में ना, अ, जब मैं दिल-, दिल्ली था तो वहाँ पे एक हाउस है, तो सोशल हाउस, अभी भी आज भी आ-, आप उसका यूट्यूब चैनल देखोगे, आज तो बड़ा हो गया है, 1-2 मिलियंस हो गए। तो मेरी जो भैया की गर्लफ्रेंड है वो वहाँ पे गई थी, लाइक उनको, उनको पोएट्री में इंटरेस्ट है, तो मैं उनके साथ गया था। तो वहाँ पे जो एनवायरनमेंट मिला ना मुझे कि 40 लोग हैं, मज़े कर रहे हैं, रिकॉर्ड कर रहे हैं, 30,000 सब्सक्राइबर हैं, उस टाइम पे 30,000 36,000 थे। तो एक होता है ना कि कुछ चीज़ें आप एंजॉय करने के लिए भी करते हो, लाइक अभी भी it's my it's my dream, मेरी लाइफ में कभी मैं फ्री होऊँगा ना अपने, अ, लाइफ से तो थोड़ा मैं वो करूँगा। उस टाइम पे नहीं कर पाया, बट आज भी मुझे वो करना है, वो पोएट्री वाला शो मुझे स्टार्ट करना है।
अगर मैं उस टाइम पे सोचता हूँ कि 2016-17 के अंदर कोई कहता है कि मुझे पोइट्री के अंदर जाना है, Then he might be inspired by Kumar Vishwas at that time.
हम्म, हम्म।
कोई दीवाना तो वो था उस टाइम पे आई थिंक सो या उस टाइम उस टाइम उस टाइम पे उस टाइम पे वो थ्री जीपी के वीडियो आते होते थे ना।
हाँ, नहीं तो मुझे कुमार विश्वास हाँ, कहता है वो वो था <laughs> वो था हाँ, वो था। बट मेरा दिमाग में वो वो बिज़नेस मैंने देखी हुई है, देखी हुई, वो पतला सा शर्ट में उन्होंने वो करा हुआ है रिकॉर्ड और बहुत वायरल है, मुझे पूरा याद है उनका, ठीक है?
या
वो वाला याद है, एक एक पगली लड़की के बिन जीना गद्दारी लगता है, वो भी याद है मुझे, आज भी याद है, राइट? तो बट वो बिजनेस आइडिया जो हुआ ना, मैं पोएट्री मुझे नहीं करनी थी, मेरा था कि द सोशल हाउस वाला जो प्लान है जो दिल्ली में चल रहा है, मुझे वो बनारस में सेम चीज़ स्टार्ट करना है। और आई न्यू कि ये यूट्यूब वाला गेम बड़ा होगा आने वाले दो तीन साल में, तो उस प्लान से मैं कर रहा था। बट वही सब कुछ करके मैं घर आया, फिर दोस्त का फिर कॉल आता है कि यार अपने इसको करेंगे, बट uh, बहुत प्रोफेशनल लेवल पे करेंगे, पर्सनल लेवल पे नहीं करेंगे। मैं बोला क्या हुआ? तो कह रहा नहीं बस थोड़ा सा है कुछ, वो जो बताया ना मैंने फीमेल फ्रेंड से मैं बात करता था, तो उसको थोड़ी वो चीज़ पसंद नहीं आई कि तू रात में आके बात करता है। तो मैं तो मे, मेरा सिंपल सा रहा है कि यार दिल से कनेक्ट कर रहा हूँ ना तो काम कर रहा हूँ, ठीक है। अगर वहाँ से कनेक्शन नहीं है ना तो मैं आपके साथ काम कर ही नहीं सकता, चाहे आप कितने भी बड़े क्यों ना हो, चाहे कोई भी क्यों ना हो, राइट। मेरा वो है कि आप, आप बड़े हो, आप शेर हो, अपने घर पे हो, मेरे घर पे मैं राशन लाता हूँ, मेरे पापा मुझे खिलाते हैं, तो मैं आपको इक्वली ट्रीट कर सकता हूँ, बहुत सुपीरियर नहीं ट्रीट करूँगा। यहाँ से कनेक्शन है तो मैं आपको रिस्पेक्ट दूंगा, यहाँ से कनेक्शन नहीं है तो आप कुछ भी हो, मेरे से रिस्पेक्ट आप अर्न नहीं कर सकते हो। तो थोड़ा सा वो पर्सनल मेरे को बोला मैं तेरे साथ इसलिए कर रहा हूँ ना कि हम दोस्त हैं, काम काम नहीं लगेगा, मज़े मज़े में हम लोग कर लेंगे। बट ही वाज लाइक कि नहीं, जो भी है बहुत प्रोफेशनल करना चाहता हूँ। अगेन मैं नाम नहीं लूँगा, वो आज मेरा बहुत अच्छा दोस्त है। होता है ना मिस कम्युनिकेशन और मिसअंडरस्टैंडिंग वाली चीज़ें हो जाती हैं। अब दैट वाज द टाइम कि जब उसने ये बोला ना, मेरा दिमाग यहाँ से उड़ गया कि अब क्या करूँ। अभी तो पंद्रह दिन पहले मैंने एक दोस्त से मेरा झगड़ा हुआ है, मतलब मेरा होटल वाला जो काम है बंद हुआ, एंड अगेन ये मेरा दूसरा बेस्ट फ्रेंड है, इसके साथ भी अभी ये हो गया कि तो पापा को बोलूंगा तो पापा बोलेंगे तेरे सारे दोस्त फर्जी हैं, और पापा ने आखिरी पैसे आखिरी पैसे दे दिए। तो फिर वहाँ से मैंने मैं दो तीन दिन तक, अगेन दो दिन तक फिर डिस्टर्ब था, फिर तीसरे दिन मैंने घर छोड़ दिया।
घर छोड़ दिया।
मैंने प्रॉपर एक घर छोड़ दिया, प्रॉपर चिट्ठी लिखी कि
तो तो उसके अंदर घर वालों का क्या था कि मतलब कि घर क्यों छोड़ दिया?
नहीं तो मैंने बताया नहीं ना किसी को, मेरे दिमाग में था आई हाँ बोलो बोलो बोलो।
मतलब नहीं मतलब प्रॉब्लम फ्रेंड के साथ,
हाँ मतलब हाँ ठीक है,
एक के साथ फिर दूसरे के साथ, पर फिर घर क्यों छोड़ा उसके अंदर?
क्योंकि मैं पापा को फेस नहीं करना चाहता था, मैं पापा को फिर से ये नहीं बताना चाहता था कि भाई ये भी फेल हो गया, ये भी मैं नहीं कर रहा हूँ, और पापा के पास पैसे नहीं है, वो और डिप्रेस हो जाएंगे उस चीज़ को लेके कि अभी मैं इसका क्या करूँ, समझ रहे हो।
ओके ओके
और मैं खुद भी एक होता ना यार कि क्या है ये, मैं बहुत डिप्रेस था उस टाइम पे। देन अगेन मेरा हमेशा से रहा है कि दो दिन दुखी रहो, तीसरे दिन से सोल्यूशन पे काम करो कि हो गया जो होना है हो गया, अब क्या, राइट। देन प्रॉपर एक चिट्ठी लिखी मैंने कि ऐसे ऐसे है, मैं घर छोड़ के जा रहा हूँ, मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। अब बच्चे, बच्चा था, 2017 की बात है, बच्चा ही था, मैं घर छोड़ के जा रहा हूँ, मुझे नहीं समझ में आ रहा कि मैं क्या करूँगा, कुछ करूँगा, बट अब मैं बड़ा आदमी बन के ही घर आऊँगा, ऐसा वाला। <laughs> वो चिट्ठी आज ही मम्मी ने रखी हुई है, कभी फिर कभी दिखाऊंगा, ठीक है।
ओके।
तो मैं घर छोड़ गया तेरह अप्रैल दो हज़ार, अ, तेरह अप्रैल दो हज़ार सत्रह को।
ओके।
एंड, uh, मैं दिल्ली में मेरा रूम था, स्कूटी थी मेरे पास, मैं गया जेब में दो हज़ार रुपये लेके, मेरा एक दोस्त है विशाल, उससे मैंने दो हज़ार रुपये लिए एंड मैं चला गया। दस, उसके बाद से वो दो तेरह अप्रैल दो हज़ार सत्रह का दिन है और आज है, आज तक मैंने घर से एक रुपये नहीं लिए, जो भी किया है खुद के दम पे ज़ीरो से करा है। तो जस्ट थोड़ा ये मेरा पूरे बैक स्टोरी आ गई। अब फिर अब trading आएगी इसमें। अगेन वहाँ गया तो अभी खर्चे चाहिए, दिल्ली में आप रह रहे हो, आठ दस हज़ार तो आएंगे ही आएंगे। I started searching for the part time job and all, like नहीं मिला। फिर एक पार्ट टाइम जॉब मैंने करी, अभी उसको नहीं बताऊंगा क्या है वो, फिर कभी आपको पर्सनली मैं बता दूंगा, आपको पता है पर्सनली क्या है। तो मैंने पार्ट टाइम स्टार्ट किया, लाइक फ्राइडे सैटरडे संडे तीन दिन वो जॉब होती थी, देन मंडे से थर्सडे मेरी क्लासेस होती थी।
मुझे पता।
तो उससे मेरा खर्चा निकल, दस हज़ार रुपये मैं कम, आ, कमा रहा था, ninety six hundred rupees to be precise. I guess चौबीस सौ रुपये मुझे, मुझे पर वीक देते थे वो लोग। बारह घंटे का, ग्यारह घंटे का काम था। तो सुबह बारह से लेकर रात को ग्यारह बजे तक मैं करता था, मतलब सुबह बारह से बारह था, एक घंटे का गैप आप कभी भी ले सकते हो अपने हिसाब से। तो वो करने लगा, देन कॉलेज. बट उस टाइम पे अब मुझे ये लगने लगा ना कि यार ये मैं कर रहा हूँ जस्ट फॉर द सर्वाइवल, पीछे सब कुछ खत्म हो चुका है मेरा, अब आगे का क्या, जॉब मुझे करनी नहीं है कि ये, ये जो मैं ग्रेजुएशन कर रहा हूँ ये खत्म करके जॉब तो करनी नहीं, फिर मैं क्या करूँ।
हम्म। हम्म।
Then I started looking for कि क्या करे क्या करे। एक, एक सीख मुझे और मिली थी ना, जब हमने रेस्टोरेंट स्टार्ट किया था, मैं रेस्टोरेंट में नौ महीने तक रहा, उस, उसका ओनर, को ओनर कह लो। तो हमने ना अपने औकात में अपनी, अ, सहूलियत से हमने बहुत ही अच्छा इस एरिया का सबसे अच्छे इंटीरियर के साथ, सबसे अच्छे शेफ के साथ, सब कुछ अच्छी फैसिलिटी के साथ एसी वगैरह लगा के रेस्टोरेंट बनाया था, लाइक हाईवे पे। बट फिर भी ना कस्टमर नहीं आते थे स्टार्टिंग में। और जब मैं बैठा रहता था ना, मुझे एक चीज़ समझ में आती थी कि आप यार यहाँ पे हमने छः लाख रुपए डाले हैं टोटल, पाँच छः लाख रुपए, एंड मतलब कि तुम्हें पैसा कमाने के लिए दूसरे पे डिपेंडेंट होना पड़ रहा है। लाइक जब तक एक कस्टमर नहीं आएगा आप पैसा नहीं कमा पाओगे। तो उस पॉइंट ऑफ टाइम पे मेरे दिमाग में ये चलता था ना कि मैं आगे से जीवन में कुछ भी करूंगा तो मैं ऐसा काम करूंगा जहां पे अर्निंग मेरे स्किल पे डिपेंडेंट हो, ना कि सामने वाले पे।
इसके अंदर प्लस एक चीज़ और आ जाती है जो मैं उस टाइम पे ऐड करना चाहता था।
हाँ बताओ। बिल्कुल।
ये जो आइडिया आया था ना एक टाइम पे कहीं ना कहीं पे कि रेस्टोरेंट चलाना है, आपके लिए मुझे नहीं पता, पर मेरे दिमाग में भी कई बार आया था। और वो आता था इस पॉइंट से कि अगर रिसेशन भी आ जाएगा लोग खाना बंद नहीं करेंगे, तो उसके अकॉर्डिंग, उसके अकॉर्डिंगली एक ईटरी का जो बिजनेस है that can be a very good business, ठीक है।
नहीं करेंगे, करेक्ट। और बहुत अच्छा मार्जिन है।
बट हाँ, बहुत अच्छा मार्जिन भी है, बट उसके अंदर प्रॉब्लम क्या रहती थी मैं अब आपको बता देता हूँ। In small towns and cities वगैरह, ठीक है, टूरिस्ट प्लेसेस के अंदर when I look at it you can get good chefs, you can get good waiting staff, ठीक है, you can get good hotel management students, but then also you need a base capital plus a running expense which was quite which was quite which was quite high, ठीक है।
hmm, hmm. अच्छा, correct. hmm, hmm, hmm.
But when when you come to the uh, cities which are not uh, tourist cities like my city और my town, ठीक है, सबसे पहले प्रॉब्लम है कि आप एक टिकने वाला शेफ कहाँ से लेके आओगे?
हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म। करेक्ट, बहुत प्रॉब्लम होती है, मैं जानता हूँ इसको।
उसको 50 दुकानों के अगले, if you are not political और not that much active in the society, आपके 10 दुकान के नेक्स्ट वाला उसको पोच करना स्टार्ट कर देगा and you will always be dependent upon that person to run your business.
correct. Business correct, वो गया काम खत्म, आपकी दुकान बंद।
मैंने कई बार आपकी दुकान बंद, ठीक है, तो मैंने उसको कई बारी वहाँ से उठा के कांटा मार दिया।
हम्म।
दूसरी चीज़ which which I always at least even when I was not in the business, ठीक है, I was very much clear about one thing that I am not going to do any business which involves my friend और my family. ये चीज़ मेरे दिमाग में even though I was not from a business family, it was very much clear to me, ठीक है। I still remember 2009 के अंदर 2009 के अंदर I tell you two incidents, okay, when we are talking about it.
हम्म, हम्म। नहीं, I agree. बताओ, बताओ, बताओ।
एक डेंटल डॉक्टर हैं, he is a very good friend of mine, he is a good friend good friend of mine till today, ठीक है। उस टाइम पे I was very good with computers, ठीक है, बहुत कम लोगों को ये बात पता है। So tech has always been my strong suit.
hmm, hmm, hmm. Correct.
उन्होंने वैसे मतलब मैं ग्रेजुएशन कर रहा था तो उन्होंने मुझे ना अ, कुछ लोगों के नंबर दे दिए कि इनको कंप्यूटर के लिए हेल्प चाहिए थी, you go. मैंने कहा मैं चला जाता हूँ, मुझे क्या है। Even even though I was not expecting money, उन्होंने पैसे पे कर दिए, ठीक है। एंड he said कि बोलते रोहित बिजनेस करते हैं, मैं तेरे को बंदे ऐसे दिलवा दूँगा जहाँ पे तुझे तू जाके कर सकता है। मैंने कहा मुझे बिजनेस नहीं करना। मैंने कहा मैंने बहुत रिलेशंस खराब होते देखे हैं, ठीक है। वो दिन है, उस दिन का दिन है, आज का दिन है।
हम्म, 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 हम्म।
इवन दो ही सेड कि अगर टर्म्स पहले से क्लियर रखे जाएं, रिलेशंस do survive, ठीक है। मैंने कहा बट नहीं, मुझे नहीं करना। Second instance came in my life in 2019.
correct.
Uh, I applied for a petrol pump. You won't believe कि मैंने पेट्रोल पंप अप्लाई किया, मेरा ड्रॉ ऑफ लॉट्स के अंदर मेरा नाम भी निकल आया, ठीक है। प्रॉब्लम क्या हुई, जिस जगह की एडवर्टीजमेंट निकली थी वो जगह मेरी जगह से 2 किलोमीटर आगे थी।
हम्म।
Now everybody was so gaga कि यार पेट्रोल पंप निकल गया हुआ है, अगर तुझे किसी के साथ पार्टनरशिप में करके करना पड़ जाता है कर ले। मैंने कहा मर जाऊंगा, पार्टनरशिप के अंदर तो मैं करने नहीं वाला,
अभी सेम मेंटालिटी मेरी है।
ठीक है। मैंने कहा मैं, मैंने कहा और I tell you my mother my brother they kept trying for 2 months और उनके पीछे लोग पड़े रहे कि हम आपके साथ करने को तैयार हैं, ठीक है, ये करेंगे। मैंने कहा मैंने नहीं, मैंने नहीं पालनी ये चीज़।
हम्म, हम्म, हम्म।
जहाँ पे मैंने कहा यहाँ पे भाई भाई की पार्टनरशिप नहीं चलती, आप घर के अंदर नहीं ठीक है, तीसरे बंदे के साथ पार्टनरशिप आप कैसे चला लोगे बैठ के, और अगर कोई अच्छा रिलेशन होगा वो भी खराब करोगे बैठ के आप उसके अंदर।
नहीं चलती है। करेक्ट। हम्म, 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 हम्म।
ठीक है, सो you were saying.
नहीं तो उस टाइम उस टाइम पे नहीं था ना कि ये ज्ञान, उस टाइम पे तो दोस्त था, लाइक अंधा अंधा विश्वास जो होता है कि अरे ये थोड़ी कुछ कर सकता है। इवन मेरे फादर ने बोला भी था कि पेपर वर्क करा लो, मतलब यार इसको मैं बोलूँगा कैसा लगेगा कि भाई पेपर वर्क करा लेते हैं, बारह साल से साथ में यार, राइट। तो वो ठीक है, बट अभी जो आप कह रहे हो ना कि मैं मर जाऊँगा पार्टनरशिप में काम नहीं कर, मैं बस भूखे मर जाऊँगा पर पार्टनरशिप में काम नहीं करना। सेम मैं भी सोचता हूँ कि मैं भूखा मर जाऊँगा ना लाइफ में, किसी के साथ ही पार्टनरशिप में काम नहीं करूँगा, वो I believe it right now. तो अगेन हम कहाँ पे थे, वही है। फिर मैं वहाँ गया, फिर वो करने लगा, फिर ये सोचा कि यार कुछ ना कुछ इस बार ऐसा स्टार्ट करना जो खुद की स्किल पे डिपेंडेंट हो। आई गूगल इट, कुछ कुछ आया लाइक फ्री, आपका उसमें trading भी था कि you can start trading, right. YouTube का था, बहुत सारी चीज़ें थी। तो फिर मैंने trading थोड़ा सर्च किया और मेरे दिमाग में था वो पापा की बात कि भाई trading में पैसा तो बहुत है, तो वो भी एक क्लिक हुआ कि नहीं इसको करते हैं, इसको इसको एक, एक बार एक्सप्लोर करते हैं। फिर मैंने यूट्यूब पे गया, उस टाइम पे सुनील मिंगलानी थे यूट्यूब पे थे, अपने I T Jagan sir थे यूट्यूब पे, हर्ष गोयला की एक टेड टॉक थी 2017 में, बहुत पहले टेड टॉक आया था। तो उस वक्त दो तीन वीडियोस देखे, इंटरेस्ट आया। अब जो भी एल्गोरिदम कह लो या जो भी कह लो, उसके बाद से मेरे फेसबुक पे ना थोड़े एड्स आने लगे, लाइक uh, uh, ये stock market के रिगार्डिंग। तो एक, एक ऐड मैं ऐसा, ऐसे व्हाट्सएप फेसबुक स्क्रॉल कर रहा था, तो एक व्हाट्सएप एक आया पोस्ट कि अगर आप share market से पैसा कमाना चाहते हैं तो अपना नंबर ड्रॉप करें, प्रॉपर हिंदी में। <laughs> 2017 में ही, ठीक है। तो मैंने नंबर ड्रॉप कर दिया। That guy added me in a WhatsApp group, Vishwajeet नाम था उनका। एंड मैं कॉलेज जाता था एंड वो ना हर वो टिप देते थे बेसिकली, सेबी रजिस्टर्ड थे नहीं थे I don't know, वो टिप देते थे रोज की buy Sun Pharma futures and all, कोई आइडिया नहीं क्या होता है ये, ठीक है। और उसके बाद जब वो होता था तो प्रॉपर हिंदी में लंबा चौड़ा, अगर आपने इस शेयर में एक लाख रुपए डाले होते तो आपको अभी एक लाख बीस हज़ार का प्रॉफिट हो चुका रहता, बीस हज़ार का प्रॉफिट हुआ, और नाचने वाली इमोजी टाइप, ठीक है। <laughs> मतलब लंबा चौड़ा, और डेली आता था, मैं बस पढ़ता था, एक महीना दो महीना, भाई रोज के प्रॉफिट हो रहे हैं, राइट। और मैं परेशान तो हूँ ही, अपना जॉब चल रहा है। तो मैंने एक दिन उनको कॉल किया, जॉब पे ही था मैं, रात में सात बजे के आसपास कि सर मैं आपके मैसेज देखता हूँ, मुझे अच्छा लगता है और प्रॉफिट रोज़ आ रहा है, मेरे को भी करना है। तो बोले पैसा कितना है? बोले कितना कम से शुरू कर सकते हैं ये बताओ। कह रहा कम से कम पाँच लाख। बोला उतने तो नहीं है। कह रहा बेटा दो लाख से कम में तो होगा ही नहीं, क्योंकि हम फ्यूचर्स में ट्रेड करते हैं, ठीक है। तो मैंने बोला सर दो लाख भी नहीं है ना मेरे पास, आप एकदम मिनिमम बताओ कि शुरू कैसे करना है। कह रहा बेटा कमा ही नहीं पाओगे आप। बोला मेरे को कमाना ही नहीं है, मेरे को बस जानना है कि क्या होता है, मेरा इंटरेस्ट है। तो वो कह रहा है देखो बेटा मैं फ्यूचर्स में करता हूँ, उसका एक लॉट भी डेढ़ लाख के आसपास आता है लिवरेज, उस समय तो लिवरेज था ऑल्दो कि लिवरेज भी करोगे तो भी, कह रहा सर नहीं है, बस बताओ मिनिमम। तो ठीक है आप इक्विटी में कर लेना, जो मैं दूंगा फ्यूचर्स को उसको इक्विटी में करके, उसको लगा कि मेरे को पता होगा, मेरे को कुछ नहीं समझ में आ रहा है उस टाइम पे क्या है, कम से कम पच्चीस तीस हज़ार रख लो। एंड <laughs> अभी पच्चीस तीस हज़ार पे आ गया, बड़ा चलो इतना तो कर सकता है अपने रेंज। तो मेरी एक आंटी है नोएडा में, मेरे पापा के मासी की मैं,
उसका क्या इंटरेस्ट था इसके अंदर?
किसका?
उस बंदे का क्या इंटरेस्ट था?
क्योंकि वो एडवाइजरी दे रहा था ना, उसकी आठ हज़ार फीस थी महीने की।
मतलब वो तो कमा रहा था ना।
हाँ ऑब्वियसली भाई, मतलब
तो बेसिकली वो 5 लाख से शुरू हुआ, 2 लाख पे पहुँचा, 2 लाख से 25-30 हज़ार पे आ गया।
हाँ तो पच्चीस तीस हज़ार
लेना इन लेना इन तीनों स्लैब्स के ऊपर उसने 8,000 ही था।
नहीं, उसने बोला कि चलो आप पच्चीस कर रहे हो ना, मैं आपसे चार हज़ार लूँगा, ठीक है, महीने का।
ओके।
तो मैंने बोला कि ठीक है चलो कोई बात नहीं, सीखने को मिलेगा। तो मेरी एक आंटी रहती हैं, पीयूष चचा नाम है, मतलब मेरे अ, अ, पापा के मासी के बेटे हैं, बहुत अच्छे इंसान। मतलब मैं लाइफ में मेरे जितने भी रिलेटिव्स हैं ना, मैं किसी का रिस्पेक्ट करता हूँ तो वो वो है, राइट। और उनकी जो वाइफ है चाची, तो मैंने फ़ोन किया कि अंकल मुझे ऐसे ऐसी चीज़ है एंड मुझे कुछ पैसों की ज़रूरत है, मुझे कुछ स्टार्ट करना है, ये नहीं पता trading स्टार्ट करने कोई नहीं देता। एंड मेरी थोड़ी सी ना लाइक एक होता ना क्रेडिट ठीक है फैमिली में कि लड़का शरीफ है, फालतू चीज़ें नहीं करता, तो उन्होंने मुझे पैसे दे दिए बुला के। मैं दिल्ली था, वो नोएडा थे, मैं गया, उन्होंने मुझे पैसे दिए, पच्चीस हज़ार रुपये अकाउंट में आ गए। मैंने चार हज़ार उसको भेजा, उन्नीस हज़ार मार्केट में डाला और दो हज़ार रुपये मैंने अपने पास रख लिए, ठीक है। एंड अपस्टॉक्स उस टाइम पे था, अपस्टॉक्स में फ्री अकाउंट खुलता था, राइट, अपस्टॉक्स, और वो लिवरेज काफ़ी मिलता।
पंद्रह पन, पंद्रह और तीस रुपए की ब्रोकरेज होती थी।
uh, नहीं, अपस्टॉक्स में बीस रुपये की ब्रोकरेज थी उस टाइम पे।
क्या बात कर रहे हो?
हाँ, बीस के आसपास ही था, पंद्रह या बीस, मेरे को एग्जैक्टली यही है, लेकिन वो twenty times twenty x leverage देते थे।
वाओ।
हाँ, ट्वेंटी एक्स लीवरेज था।
Last I okay okay okay.
एंजल वन तो ट्वेंटी फाइव एक्स भी देता था। तो it was good. I started first first trade मुझे याद है, Sun Pharma, I guess Sun Pharma था।
हम्म।
सन फार्मा का ट्रेड फ्यूचर्स में उन्होंने दिया, मैंने सन फार्मा सर्च के इक्विटी में लिवरेज लेके मैंने तीन सौ क्वान्टिटी उठाई उन्नीस हज़ार रुपये में जो भी मिल सकता था। I don't remember the exact price उस टाइम पे। और पहला प्रॉफिट मेरा है बारह सौ साठ रुपये के आसपास, फरवरी ट्वेंटी सेवनटीन या उस, उसी उसी टाइम के आसपास। मतलब अब तो भाई अमीर हो गए हम, ठीक है, अब किसी का कोई ठिकाना नहीं है, तो रोज़ हज़ार आएँगे, महीने के चालीस हज़ार <laughs> सब शॉर्ट हो गया, राइट। एक मेरे भैया रहते थे, अ, शंकर नाम है उनका, ठीक है, बहुत मेरी हेल्प करी उन्होंने, अभी उस पर भी आएंगे हम, उन पर भी आएंगे। तो मैंने बोला भैया चलो बिरयानी खाने चलते हैं, आज पैसा आपके भाई के पास। पैसे नहीं रहते थे ना यार, आप जॉब कर रहे हो एकदम कैलकुलेटेड चल रहा है, पैसे हैं नहीं, तो पैसा आया तो अभी एक होप होता ना, उम्मीद जगना। बट uh, पहला वो होता ना इनिशियल बिगनर्स लक। फिर उसके बाद से चौदह दिन में आई लॉस्ट नाइनटीन थाउजेंड रुपीज़, ठीक है, हाँ लिवरेज पे चौदह दिन में मेरे उन्नीस हज़ार गए पूरा जीरो, जो प्रॉफिट आया था मतलब बीस हज़ार गए मेरे।
लेवरेज पे?
अब एक दिन वो विश्वजीत जो है ना, उन्होंने रिवेंज trading करी चार से पांच बार, और मुझे एग्जैक्टली स्टॉक का नाम नहीं याद आ रहा है, but buy sell buy sell एक ही दिन में चार पांच बार करा उन्होंने। मुझे क्या पता था रिवेंज trading क्या होती है और क्या नहीं, और आई लॉस्ट कम्प्लीटली, ठीक है, जितना था जो क्वांटिटी आती थी मैं ले लेता था फिर। हाँ, बट वो इंसान अच्छा था, मैं ये बोलूँगा। आजकल के जो आर लाइक एडवाइज़र बहुत चोर है, बट वो इंसान अच्छा था। उन्होंने प्रॉपर मैसेज डाला ब्रॉडकास्ट में कि भाई आ, मतलब रात शाम को पाँच बजे के आसपास कि जो भी आज आप लोगों को लॉस है वो मेरी वजह से हुए हैं एंड आई विल कंपनसेट, आप लोग अपने स्क्रीनशॉट्स भेजो, मैं लॉसेस को कंपनसेट करूँगा क्योंकि मैंने रिवेंज trading करी। और ये बहुत बड़ा स्टेटमेंट था, राइट, आजकल कोई नहीं करता। तो आई आई रिस्पेक्ट हिम अभी भी, बट ऑब्वियसली यार मैंने नहीं भेजा क्योंकि I know कि कोई भी बिजनेस जानबूझ के कोई लॉस किसी का कराता नहीं है। बट उस मोमेंट में ना जब वो लॉसेस भी हो रहे थे तो सीरियसली एक चीज़ थी ना, मज़ा आ रहा था। एक होता ना कि यू, हाँ, you enjoy the process, right.
मजा आ रहा था।
वो जो किक मिलना जिसको बोलते हैं ना कि मतलब this, this is something which I can do, right. Loss हो गया, मैंने उनको कॉल किया तो वो बोले सॉरी बेटा, हम मेरी वजह से आपका लॉस। मैंने कोई बात नहीं अंकल जी, आप मुझे बताओ कि मेरे को सीखना है ये, कैसे सीखूं, आप मुझे सिखा दो, उसके पैसे ले लो चलेगा, मैं, मैं दे दूंगा। करा कि नहीं, मैं हम, हम सिखाते नहीं, बस यही करते हैं। और मेरे दिमाग में ये था कि यार ये वो 45 के एज में होंगे कि जब ये 45 साल का इंसान इस चीज़ को कर सकता है तो मैं तो भी इसी जनरेशन का हूँ, दिमाग भी है, नया हूँ, कर सकता हूँ। तो बोले नहीं बेटा हम नहीं सिखाते हैं, आप कहीं और देख लो। फिर आई स्टार्टेड लुकिंग फॉर कि मैं सीखूँ सीखूँ सीखूँ। इंस्टाग्राम पे मैंने उस टाइम पे इंस्टाग्राम पे 11 कोर्सेज लिए हैं। मैं नाम नहीं लूँगा, वो आज के टाइम पे बहुत बड़े नाम है। जिन जो पेजेस आज के टाइम में 4 लाख 5 लाख फॉलोअर है ना, वो उस टाइम के <laughs> 12,000 20,000 फॉलोअर्स पे थे 2017 में।
सुंदर साहब तो नहीं है कहीं पे?
पी आर सुंदर साहब नहीं है वो।
शुक्र है।
सु-, सुंदर साहब इक्विटी, इंस्टा, इंस्टा पे नहीं रहे ना। सुंदर साहब बेसिकली ऑफलाइन में ज़्यादा रहे हैं, यूट्यूब पे ज़्यादा रहे हैं, ट्विटर पे ज़्यादा रहे हैं। वो इंस्टाग्राम का ज़माना था, राइट।
वो आजकल इंस्टाग्राम पे।
तो आ, ये पी सुंदर साहब,
जी हाँ।
अच्छा आप आजकल आए होंगे उस टाइम पे।
गो, गोलियां देते हैं बड़ी प्यारी प्यारी।
उस रहने दो यार, कंट्रोवर्सी कराओगे आप।
सात रुपए का कल्याण ज्वेलर्स हमने बाय करवाया था, तीन सौ पे चल रहा है आजकल।
हाँ, तो फिर वहां से
कंट्रोवर्सी कराने को कौन सा आके गोली मार देगा यार। फ्रॉड है एक नंबर का, मैं तो खुद को बोलता
अरे किसी से डरते किसी से कुछ नहीं है, ठीक है। तो फिर वहां से सीखना स्टार्ट किया एंड then 11 कोर्सेज मैंने लिए। अब वो कोर्सेज के पैसे होते नहीं थे अपने पास, राइट।
हूँ।
तो वो जो शंकर भैया है ना मेरे, राइट, वो मेरे बड़े भाई के क्लासमेट थे कॉलेज टाइम में, लेकिन वहीं पे रहते थे मुनिरका में, जेएनयू के सामने में रहता था मुनिरका का जगह।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो साथ में, तो मेरी उनकी अच्छी बॉन्डिंग, बॉन्डिंग बनती, बहुत अच्छी, आज भी मतलब बहुत अच्छी बॉन्डिंग है। तो फिर उन्हों उनको भी इंटरेस्ट था, मेरी वजह से उनको भी इंटरेस्ट जगा। तो अपने क्या करते थे ना, दोनों लोग आधा आधा पैसा मिलाते थे एंड कोर्स लेते थे और कोर्स रिकॉर्ड करके शेयर करते थे।
हम्म।
<laughs>
इलीगल है ये।
अब जो भी है यार, अब मतलब उस टाइम पे बच्चे थे, अब समझ सकते हो कि जब आपके पास आपके
नहीं, नहीं, मैं अभी किसी ना ग्रुप चैट के अंदर बैठा हुआ था, वहाँ पे दो आपस में ना लड़ रहे थे बंदे कि मेरा कंटेंट ले लिया, मेरा कंटेंट ले लिया, मेरे से बिना पूछे लड़ ले लिया। तो वहाँ पे किसी ने ये एग्जांपल डाली हुई थी कि अगर आप किसी प्रोफेसर का भी ले लेते हो ना, तो मेरे को वहाँ से याद आ गया कि इलीगल है ये।
हाँ, I know illegal है, बट आपके पास पैसे नहीं है, आप, आपको बस सीखना है, राइट। और हम लोग दोनों भाई ही थे उस टाइम पे, मेरे पास लैपटॉप भी नहीं था, तो मैं उनके ही लैपटॉप में रिकॉर्ड करता था एंड ऑल।
अरे बहुत
ठीक है, इलीगल है, मैं I am just being honest, मैं फिल्टर नहीं डाल रहा।
अरे यार मैं अभी तो जस्ट मजाक ही कर रहा हूँ, मैं कौन सा बहुत सीरियसली ले रहा हूँ।
हाँ, मतलब कि वो गलत है सही है, मैं नहीं, मैं, मैं बहुत मतलब मैं झूठ नहीं बोलता ज़्यादातर। ज़्यादातर क्या, बहुत छोटी मोटी घर में मम्मी ने कुछ, मैंने गलती करी है तो मैं बस बता देता, नहीं नहीं मैंने नहीं करी है, वैसा टाइप वो झूठ चलता है, ऐसे ऐसे नहीं बोलता। तो हमने वो करा, ग्यारह कोर्सेज लिए इंस्टाग्राम से एंड सब फर्जी,
सब फर्जी।
लिटरली सब फर्जी।
ओके, ओके।
एक, एक तो कोर्स, एक तो कोर्स लिया था मैंने, उसका तो मैं नाम भी ले सकता हूँ, चोर साला, Sanjeev intraday expert, right, page का नाम था। एंड uh, उसने मुझसे साढ़े नौ हज़ार रुपये लिए और वो कोर्स मैंने अकेले लिया था, उस कोर्स में शंकर भैया ने नहीं लिया था। एंड uh, उसने बोला कि शाम को चार बजे क्लास होगी, आप रेडी रहना है। मैं फ़ोन पे गया, फ़ोन पे मतलब फ़ोन किया तो उन्होंने फ़ोन पे लिटरली बीस मिनट में स्ट्रैटेजी ख़त्म कर दी। बीस मिनट में साढ़े नौ हज़ार का कोर्स ख़त्म। और ये दो हज़ार सत्रह की बात, आप सोचो उस टाइम पे साढ़े नौ हज़ार रुपये, आज के टाइम पे तीस हज़ार रुपये की वैल्यू है, बीस हज़ार के तो एटलीस्ट है ही, राइट। अब मैं वो पैसे इतने मेरे डेढ़ महीने के, दो महीने के मेहनत के बचा बचा के, पेट काट काट के मैंने पैसे बचाए थे। एंड जब भी फ़ोन रखा उसने ना, I started crying. And उस टाइम पे वही सेम फीमेल फ्रेंड थी मेरे साथ, उस तो मैं रोने लगा लाइक काफ़ी कि यार ये क्या हो रहा है, मतलब बहुत गुस्सा आया, लिटरली गाली निकली। बट uh, वही है जो है है, अब क्या कर सकते हैं, अब स्कैम हो चुके हैं आपके साथ, राइट। बट ये चीज़ें इंसिडेंट हुई, ग्यारह कोर्स लिए, कुछ भी वर्क नहीं है, सब इंडिकेटर पढ़ाते थे कि ये रहा ट्वेंटी ई एम ए, ये रहा सिक्सटी ई एम ए, ये रहा वन मिनट का टाइम फ्रेम, क्रॉस ओवर के बाय करना, यही सब। बट अगेन चीज़ें होती हैं, कुछ ना कुछ अच्छा होता है। Then एक उमर अशरफ करके एक है बंदा, दुबई का है I guess, आप, आप जानते होंगे, राइट। तो उसका मुझ, उसका कोर्स मुझे मिला कहीं से प्राइस एक्शन का, टेलीग्राम पे एक कोई फ्रेंड थी बैंगलोर की, उसने मुझे भेजा, वो भी मतलब एक, एक होता है ना, आप कोर्सेज ज्वाइन करते हो तो कम्युनिटी मिलती है एटलीस्ट आपको। तो वहाँ से मैंने वो सीखा ना, तो मुझे पहली बार पता चला कि यार इंडिकेटर हटा के हम प्राइस को भी रीड कर सकते हैं, हम कैंडलस्टिक को रीड कर सकते हैं, समझ सकते हैं। तो फिर वहाँ से वो कोर्स देखा तो वो समझ में आया। फिर एक और है अपने, मेरे एक कह सकता हूँ कि प्राइस सेक्शन का जो नॉलेज है, एक असराज बैस करके हैं, उनका आज भी इंस्टाग्राम पेज है टॉर्नेडो बुल्स के नाम से।
तो मैंने उनसे सीखा, उन्होंने मुझे one on one price action सिखाया। एंड uh, अगर आप बोलोगे कि कोई trading में रियल गुरु है आपका, तो आई विल नेम हिम. आज के टाइम पे ही इज़ नॉट एक्टिव, वो रियल स्टेट में अच्छा खासा पैसा, और ही was just twenty five twenty six at that time, वो भी शायद होगा कि नहीं होगा मेरे को एग्जैक्टली याद नहीं है एज, बट uh, उसने मुझे वन ऑन वन साढ़े चार हज़ार रुपये लिए, सिर्फ साढ़े चार हज़ार रुपये। मैंने पाँच हज़ार रुपये दिए तो बोले कि हम पाँच सौ पहले डोनेट करते थे किसी को, बट उनके साथ अब हमारा एसोसिएशन खत्म हुआ तो मैं आपको पाँच सौ रिटर्न कर रहा हूँ। एंड that shows कि how genuine he is, right. कोई आज के टाइम पे पैसे लेके वापस तो करता नहीं है। तो वो बंदे ने मुझे price action one on one सिखाया। एंड बुक्स भी मैं पढ़ रहा था, मैंने जापानीज कैंडलस्टिक की बुक पढ़ी, स्टीव निसॉन वाली, बट वो एक होता है ना कॉन्सेप्ट को क्लियर करना, प्रॉपर एक मेंटर वाली चीज़ कि कोई डाउट है you can reach reach him out. तो दो तीन महीने मैंने उनसे हेल्प ली, उन्होंने काफ़ी अच्छे सिखाया, प्राइस एक्शन समझ गया, एंड देन धीरे धीरे करने लगा, राइट, चीज़ें होने लगी। एंड uh, 2017 एंड तक मैंने ठीक ठाक, उसमें लिवरेज था ना, तो पच्चीस तीस हज़ार रुपये मैंने फिर से धीरे धीरे सेव, क्योंकि उस टाइम पे मेरे होम मेरे पार्ट टाइम जॉब भी करने लगा था और दो होम ट्यूशन भी देता था। एक साउथ इंडियन फैमिली थी, उनका बच्चा थोड़ा ए डी एच डी का सिखा, मतलब ए डी एच डी की प्रॉब्लम थी उनको, तो मैं पढ़ाने जाता था, तो मुझे वो बीस दो तीन सौ रुपये घंटे का देते थे, यानी महीने के छः हज़ार रुपये। और एक और स्टूडेंट था तो उस वहाँ से मेरे पाँच हज़ार, तो ग्यारह हज़ार रुपये मेरे वहाँ से आ जाते थे। और ये पार्ट टाइम जॉब से मेरा आठ नौ हज़ार रुपये आ जाता, मतलब बीस हज़ार रुपये कमा रहा था और महीने का खर्चा मेरा सात हज़ार रुपये के आसपास था। जे एन यू में खाना खाता था तो ढाई हज़ार में खाना, तीन हज़ार रूम रेंट, दो हज़ार पेट्रोल पेट्रोल खर्च, लेकिन सात हज़ार मतलब बारह तेरह हज़ार मेरे उस टाइम पे सेव हो रहे थे। दैट वाज गुड. मतलब आज के टाइम पे जस्ट एक थोड़ा सा बीच में हटूंगा, आज के टाइम पे मेरा इंस्टाग्राम पेज है ना, बहुत मैसेज आते हैं कि सर हमें trading सीखनी है बट पैसे नहीं है, सर हमें trading सीखनी है, कुछ हेल्प कर दो। ये मैं बोलता हूँ भाई जाओ काम करो, पार्ट टाइम जॉब करो, होम ट्यूशन्स दो, राइट, आप मेहनत करो, खुद के पैसे आप गवाओगे ना तो आपकी फैमिली को भी तकलीफ नहीं होती। देयर आर लॉट ऑफ जो न्यू कमर है ना, और खासकर बच्चे इंस्टाग्राम और यूट्यूब से हो, हो क्या रहा है कि बड़े बड़े एम टी एम देख के उनको उनको लगता है कि trading इज ईजी, और वो अपने स्कूल की फ़ीस लेकर के, कॉलेज की फ़ीस लेकर के trading में डाल देते हैं और लॉसेस हो जाता है और डिप्रेस हो। मतलब लिटरली इंस्टाग्राम पे मेरे पास सौ से ज़्यादा मैसेज आए कि सर मैंने trading का मेरा ये हो गया, मैंने पापा के पैसे उड़ा दिए, अब मैं सुसाइड करने वाला हूँ, ये हूँ मैं। हम क्या कर सकते हैं भाई, राइट। बट जो लोग भी हैं, मैं यही बोलूँगा कि अगर आपको trading शुरू करनी है, आप जिस भी एज में हो, अगर यू आर अबव एटीन, आप खुद से पैसे कमाओ, थोड़ा ही कमाओ, और उसको गवाओगे ना तो ना फैमिली को तकलीफ होगी ना आपको साइकोलॉजी को, मेरा कमाया हुआ पैसा है। और आज के टाइम पे तो हाँ हाँ बोलो।
अम, कहने को बात बड़ी ज़्यादा इनसेंसिटिव लगेगी, ठीक है। आज के टाइम पे अगर कोई बोलता है ना कि मैंने trading के अंदर पैसे गंवा दिए हैं, ठीक है, अ, मेरी हेल्प कर दो, मैं सुसाइड कर लूँगा, मैं ये कर लूँगा, वो कर लूँगा, it might seem very insensitive और insensitive whatever you want to say it, ठीक है।
हाँ हाँ हाँ
I will probably not able read the message.
बिकॉज़ अगर आप उसकी नॉट नॉट ग्रीड है, आप उसकी हेल्प कर दोगे, he is not going to learn the lesson, he is going to waste the money that you have given him, that is the first thing, ठीक है?
वो आपकी ग्रीड है, आपकी गलती है।
और दूसरी चीज़ है दूसरी चीज़ है अ, देखो एक गिरने की एक वो होती है, क्या कहते हैं, स्टेज होती है, ठीक है?
करेक्ट।
जब आप किसी से अ, अननोन से माँगने के लेवल पे पहुँच जाते हो, आप ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट बेस पे गिर चुके हो, बस अब नीचे गड़ना बाकी हो गया होगा, ठीक है?
हाँ। करेक्ट, करेक्ट। आपका आधे आ, आधे पर है उसमें ग्रेव में।
सो तो अभी जब तक गड़े नहीं हो ना तब तक लर्निंग स्टार्ट नहीं होगी। ठीक है?
I totally agree, I totally agree.
बेसि बेसिकली आपने बेसिकली आपने अ, भीख माँग ली हुई है, बस आपने बस स्टैंड पे जाके नहीं एक प्राइवेट अकाउंट में माँगी हुई है विच इज़ एक्चुअली एन्क्रिप्टेड, ठीक है?
<laughs> सही बात है।
अब जब तक आप अब जब वो भी आपको पता चल जाएगा ना कि कोई नहीं दे रहा, that is the situation I am in, आपको दो बातें समझ में आएँगी।
Encrypted, correct,
एक तो पैसे की वैल्यू क्या है, अगर गलती से मेरे पास आ गया तो मुझे खोना नहीं है, ठीक है?
correct,
और आएगा तभी अगर मैं असल में सीखूँगा तो।
correct, I I totally agree.
So that stage of telling somebody no is very very important. You have to be heartless about it. अगर आपने उसको पैसे दे दिए, चाहे 10,000, चाहे 20,000, चाहे 15,000, it is going to go to waste.
एकदम।
आपके कितने फ्रेंड्स ऐसे होंगे जो कॉलेज से जॉब करके बाहर निकले हैं, उस टाइम पे बड़े अच्छे फ़ोन कर फ़ोन फ्रेंड थे, and then after 3 years they call you, यार मैं फंस गया हूँ, पैसे चाहिए,
ज़ीरो। आज मैं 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 नहीं देता, मैं सीरियसली नहीं देता।
मेरी शादी मेरी मेरी शादी अ, हो रही है, ऑपरेशन है, ये है, वो है। I know there are genuine friends, उनकी हेल्प करनी चाहिए, but you will know.
Exactly. Exactly वही चीज़ है ना कि मे- मेरा सिंपल सिद्धांत है कि अगर आप मेरे बुरे वक्त में साथ नहीं थे तो you don't have any right to be in my, जब अच्छी सिचुएशन है तो जो पुराने साथ हैं वो आज भी साथ हैं और हमेशा साथ रहेंगे। बट जो ब- बुरे समय में कुछ फ़र्क नहीं पड़ता था और आज की जानते हैं कि अच्छा कर रहा है तो उसके मैं मैं टोटली इग्नोर करता हूँ। जो सोचना है सोच लो, I don't give a damn.
चलो एनीवेज नेक्स्ट, फिर उसके बाद क्या हुआ?
हाँ, मैंने सीखा, प्राइस एक्शन सीखा, बुक्स पढ़ी एक दो और मुझे प्राइस एक्शन समझ में आया and I was fortunate enough to start with equity, right. और जो कि मेरे को लगता है कि वो बहुत अच्छी चीज़ हुई। आज के टाइम पे लोग ऑप्शन से डायरेक्टली स्टार्ट कर देते हैं, विच इज़ डिजास्टर, राइट। मतलब
एंड ये ये बात मैंने Kundan को नहीं सिखाई हुई, ठीक है? I haven't asked him to say this thing, ठीक है? आप बोलोगे नहीं तो ये तो सर, ये तो रोहित ने भी बात बोली थी अपनी पिछली पॉडकास्ट के अंदर।
नहीं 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 नहीं, ये तो पर्सनल एक्सपीरियंस है, राइट, कि अगर आपको trading में आना भी है ना तो इक्विटी में एटलीस्ट खासकर इंट्राडे नहीं, स्विंग में छः महीना बिता लो, चार्ट को सीखना समझना सीख लो, थोड़ा अंडरस्टैंडिंग मार्केट डायनामिक्स कैसे वर्क करता है। आप swing trading भी कर रहे हो ना तो चार्ट आप देखोगे फाइव मिनट फिफ्टीन मिनट देखो तो समझ में आने लगेगा हाउ इट मूव्स, राइट। थोड़ा छः महीना स्पेंड कर लो, इक्विटी स्विंग की बात कर रहा हूँ स्पेसिफिकली, इंट्राडे भी नहीं मैं बोलूँगा। मतलब देखो मैं जो बोल रहा हूँ ना वो बहुत सेफ रोड मैप है जो कि आपको एक टाइम के बाद दो से तीन साल बाद आप कहोगे कि हाँ यार ये सही तरीका है, क्योंकि मैं उस प्रोसेस के थ्रू गया हूँ। अब पता नहीं लक कह लो, किस्मत कह लो, जो भी कह लो, बट मुझे ऐसा लगता है कि मैंने बहुत सही तरीका, एक एक्चुअल जो रोड मैप होता है ना, मैंने उसको फॉलो किया है, and that is why I am still there. Like बहुत लोग trading शुरू करते हैं और बर्बाद होकर बाहर भी चले जाते हैं, बट वो, अ, संजीत, अ, संजीत जो भी स-, अ, थे, संजीव थे, मैंने यार मैं भूल गया नाम जिनका था एडवाइजर, तो वो इक्विटी में कराते थे ना, तो मेरे को वही आता था, मेरे को वही सीखना भी था, वही करना भी था, तो इक्विटी मैंने स्टार्ट करी and that has help me. तो, अ, फिर वही इक्विटी मैंने अच्छे पैसे बनाए, अच्छे पैसे एज इन कि मैं महीने के तीस हज़ार रुपये से मैं महीने के, अ, दस हज़ार रुपये, बारह हज़ार रुपये कमा लेता था, right, through leverage obviously. Return बहुत हाई आज के टाइम पे दिखते हैं, बट उस टाइम पे आप बीस हज़ार रुपये तो आप चार लाख की पोजीशन बना रहे हो, चार लाख पे अगर आपने दिन के चार सौ रुपये बना रहे हो, that is one percent, right. तो मैं फुल फ्लेज जाता था, उतना उस टाइम पे रिस्क मैनेजमेंट वगैरह नहीं पता था पोजीशन साइजिंग क्या होती है, तो मैं फुल फ्लेज जाता था, मैं पैसे अर्न करने लगा था। एंड then फिर, अ, धीरे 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 ऑप्शंस इंट्रोड्यूस हुआ लाइफ में। एंड, uh, मेरा एक फादर की एक और कोटेशन है, मैं बोलूँगा, मतलब यार फादर का मैं बार बार इसलिए नाम लाता हूँ ना, क्योंकि जो भी मैं हूँ आज, जो भी मेरा थॉट प्रोसेस है, मैं सिर्फ उनकी वजह से हूँ। मतलब जिस तरीके से मैं सोचता हूँ, and I always want to be like him. आज वो नहीं है दुनिया में, बट वो उन्होंने शायद वो जो ज्ञान, वो जो, अ, रास्ता नहीं दिखाया होता ना, तो शायद मैं नहीं होता। तो उन-, उन्होंने एक चीज़ बोली थी कि बेटा किसी भी इंडस्ट्री में जाओ तुम, चाहे वो कुछ भी करो, उस इंडस्ट्री के जो सबसे बड़े प्लेयर्स हैं ना, जो सबसे बड़े टाइकून्स हैं, उनको देखो कि वो क्या कर रहे हैं और तुम ना उन्हीं को कॉपी कर लेना। मत वो तुम कुछ अलग, मतलब वो बहुत लोग do something unique and all, नहीं। मेरे फादर ने बोला तुम बस कॉपी कर लेना उनको, कॉपी कर लोगे ना, वो यहाँ है नंबर वन पे है, तुम टेंथ पे आ गए, फिफ्टीथ पे भी आ गए ना, तो तुम सक्सेसफुल रहोगे लाइफ में। और वो उनकी हर एक बात मैं हमेशा फॉलो करता हूँ। एंड that is when जब मेरा ऑप्शंस में इंट्रोडक्शन हुआ, प्रॉपरली गूगल कि भाई, uh, what people, what big players do in the, uh, in options trading, and I got to know about hedging. कोई op-, कोई बड़ा प्लेयर बायर तो नहीं है ना, आप भी इस चीज़ को मानते हो कि option buying नहीं करते हैं। I got to know about hedging कि हेजिंग कुछ होती है जो बड़े प्लेयर्स करते हैं, they do, do, they don't speculate and all, right. तो वहाँ से फिर मैंने सीखना स्टार्ट किया option selling. मैंने लाइफ में कभी भी option buying नहीं करी, एक ट्रेड मेरा option buying का नहीं गया होगा। अब वही है कि आप इसको बोल सकते हो कि Kundan यार तुम्हारी किस्मत अच्छी है या जो भी है, बट, uh, मेरा जो, जो ये स्टेप रहे हैं ना, बहुत क्लियर रहे हैं। इसी वजह से कभी ऐसा बहुत बड़ा झटका नहीं लगा मुझे मार्केट में कि मैं गिरूँ, मार्केट में मेरा ये चीज़ रहा है। तो फिर मैंने ऑप्शंस लर्निंग स्टार्ट करी और वो भी हेजिंग स्टार्ट करी। हेजिंग में भी दो तीन कोर्सेज लिए और मैं अगेन नाम नहीं लूँगा, आज बड़े पेजेस हैं इंस्टाग्राम पे, बहुत बड़े बड़े नाम हैं वो, बट सब चोर, ठीक है, चालीस चालीस हज़ार के भी मैंने कोर्सेज लिए उस टाइम पे ट्वेंटी एटीन के आसपास, मतलब हो चुके थे, थोड़े पैसे आ गए थे, तो वो सब कुछ नहीं होता था। फिर एक ने तो ऐसा किया कि एक ऑप्शन काउंसिल करके एक कुछ साइट है, वहाँ पे ना एक बहुत अच्छी पीडीएफ मिलती है, कोई जाकर सर्च करता है ना, उसमें बहुत डिटेल में ऑप्शंस की सारी स्ट्रैटेजीज दी हैं, when to deploy, how to deploy और क्या क्या व्यू होता है। वो उसने भेजी, बोली कि मैंने ये बनाई है, और कॉल पे मुझे बताता था कि स्ट्रैंगल क्या होता है, आयरन कॉन्डर क्या होता है, आयरन फ्लाई क्या होता है, बैक इन 2018। एंड क्या बोलोगे अब आप बोलो स्ट्रैंगल अगर फोन पे समझा के, एडजस्टमेंट के नाम पे कुछ भी नहीं कि आएगा ब्रेक इवन पे काट लेना फोन पे, राइट। बट ठीक है, अभी क्या कर सकते हैं।
पता है यार, ये मैं एक चीज़ बताता हूँ, ठीक है। 2018 के अंदर मैंने अपना फर्स्ट वेबिनार किया था, ठीक है।
हम्म, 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 हम्म।
उसकी कोर्स की फीस थी पाँच हज़ार रुपये, ठीक है, पर बंदा। और जब मैंने वो कोर्स किया था डिमांड के ऊपर किया था, ठीक है, और सिर्फ एक बंदे के लिए किया था।
हम्म, हम्म, हम्म,
पर उस एक बंदे को जब मैंने वो लेक्चर दिया था वो आठ घंटे का था, और उस टाइम पे मैं स्काइप यूज़ करता होता था, ठीक है।
हम्म, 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 हम्म।
अब करते गए करते गए लर्निंग बढ़ती गई बढ़ती गई, and that's how I actually came to Twitter also, ठीक है। ट्विटर के ऊपर आने के बाद उस टाइम पे इनिशियली मेरे सौ दो सौ फॉलोअर्स होते थे, ठीक है। उसके बाद किसी ने मुझे बोला, I was looking at traders की ट्रू ट्रेडर्स कर क्या रहे हैं वहाँ पे, ठीक है। एंड then एक बंदे ने मुझे रेकमेंड किया, वो आज के टाइम पे एक बहुत बड़ा ट्विटर हैंडल है और पीपल उसको पता नहीं कितना बड़ा trend फॉलोअर समझते हैं।
हम्म, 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 हम्म।
And he boasted, you know that P R Sundar guy, he is my friend. मैंने कहा अच्छा होगा, ठीक है।
ओ।
मैंने कहा ठीक है, बट देन उस टाइम पे जो ऑप्शंस की रजीम है वो कुछ और होती थी।
हम्म।
अब चार रुपए की ऑप्शन सेल करके बैठ जो एक्सपायरी वाले दिन टेन टाइम्स की लेवरेज लेके आपका पैसा बनना बना।
आराम। आस्था ब्रोकर चार हजार रुपए में ऑप्शन बेचने को बोलता था, मतलब देते थे वो लोग लीवरेज।
हाँ, वो मतलब
आठ हजार में स्टैंडर्ड स्टैडल होता था।
ठीक है। So even at that time I was thinking कि यार अ, अगर इतना बड़ा ऑप्शन ट्रेडर है, इसकी वर्कशॉप लेते हैं, वो अपनी पच्चीस हज़ार की उस टाइम पे अ, करता होता था। एंड मेरे कुछ फ्रेंड्स थे जो टेलीग्राम के ऊपर जो मुझे फॉलो करते करते फ्रेंड्स बन गए हुए थे, और उनमें से अ, एक ने मुझे उसकी ना पीपीटी शेयर कर दी कि वो अपनी पीपीटी में करवाता क्या है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
And by God I said, मैंने कहा अगर इसके ऊपर मैंने पच्चीस तीस हज़ार रुपये खर्चे होते ना, मैं अपने आप को कभी माफ़ नहीं कर पाता।
I can feel that. मैंने बहुत खर्चे हैं,
And and that is when I came to know कि ये जो अर्ली trading, अर्ली इंटरनेट की एज थी ना, at least as far as the trading is concerned, ठीक है, जब ट्विटर के ऊपर लोग थे, लोगों ने फुद्दू फुद्दू चीज़ों के ऊपर अ, इतना पैसा कमाया हो, जैसे लाइक यू आर सेइंग कि मतलब दस हज़ार रुपये चार्ज कर लिए सिर्फ बीस मिनट के ऊपर फ़ोन के ऊपर कॉल करने के लिए।
बहुत पैसा कमाया।
एंड वो उस टाइम के अमीर बने हुए हैं, आज के टाइम पे बोलते हैं हमने पता नहीं trading से कितना कुछ बनाया हुआ।
<laughs> I know.
कुछ तो ऐसे भी हैं जो मनी कंट्रोल के ऊपर अपना पोर्टफोलियो बना के बोलते हैं 30 लाख का कि ये मेरा 3% का पोर्टफोलियो है पूरा का पूरा असल में। ठीक है।
एक, एक, एक जस्ट मैं बता रहा हूँ, एक मैंने कोर्स लिया था एक इंस्टाग्राम में, अगेन नाम नहीं लूंगा, आज के टाइम पे उसका साढ़े पाँच लाख के आसपास फॉलोअर होंगे। मैंने कोर्स लिया था, मैंने नौ हज़ार रुपये दिए थे एंड, uh, वो, वो दो क्लासेस लिया बेसिक्स के एंड खत्म। उसके बाद सिर्फ टिप्स देता था, तो मैं मैसेज करता था कि भाई क्लासेस कब होंगे, क्लासेस कब होंगे। मैंने एक दिन क्या, उसने बंदूक की फोटो भेजी, लिटरली <laughs> बंदूक की फोटो भेजी और गाली दी कि नहीं लूंगा क्लास, जा तुझे जो करना है कर लो। अब मैं, हाँ सीरियसली, मैंने उसके खिलाफ, अ, कोरा पे 2017-18 में लिखा भी है कि भाई कुछ भी हो जाए इसका कोर्स मत लेना। उस, उस, उस आंसर पे मेरे कम से कम I guess चालीस पचास हज़ार उस पे इंप्रेशंस हैं। तो उसने, उसने पढ़ाया भी नहीं, मतलब तो उस टाइम पे अलग लेवल का स्कैम चल रहा था, राइट। मतलब आज तो फिर भी लोग इतने अवेयर हैं कि कोई कोर्स ले रहा तो पढ़ाते हैं, चाहे शिट भी पढ़ाए लेकिन पढ़ाते हैं। उस टाइम पे वो था, उसने गाली दी मुझे, गाली दे के ब्लॉक कर दिया और बंदूक की फोटो भेजी कि मैं बोलेगा गोली मार दूंगा। तो ऐसे ऐसे इंसिडेंट्स भी हुए, ऐसे ऐसे ट्रेनर्स भी हैं, और आज वो उस, उस बंदे के इंस्टाग्राम पे साढ़े पाँच लाख फॉलोअर हैं। मतलब अब वही है कि कंट्रोवर्सी करने पे आया तो स्क्रीनशॉट्स मेरे पास पड़े हुए हैं, पेमेंट की डिटेल्स हैं, अपने कंट्रोवर्सी कर सकते हैं, बट करेंगे नहीं, खैर। तो है, ऐसी चीज़ें हैं। बस अभी आते हैं बैक टू trading, ठीक है, कि क्या है कैसे है। तो अपने इक्विटी करी, फिर ऑप्शंस लर्निंग सीखने, option selling सीखने लगे, हेजिंग सीखी। आस्था ब्रोकर था, आठ हज़ार रुपये में एक स्ट्रैडल स्ट्रैंगल कराता था। गलती मैंने भी अगेन वही करी कि वही दो रुपए के पुट बेच के एंड मतलब चार हज़ार रुपये में आ जाएगा, कुछ ना कुछ आ जाएगा। तो मैं करता था आस्था में, एक दो बजे के आसपास दो दो रुपये के बेच देता था, कुछ ना कुछ पैसे आ जाते थे। बट अगेन कभी ना कभी पेनी प्रीमियम्स बेचने का भुगतना तो है आपको, एंड, uh, भुगता। एक दिन मैंने कुछ पैसे डाले थे, अराउंड चालीस हज़ार रुपये डाले थे, मेरे सोलह हज़ार का लॉस हुआ। छोटे छोटे कैपिटल थे, ऐसा नहीं बोलूँगा बहुत बड़ा कुछ करा है, जो सच है वो बोलूँगा। तो मेरे सोलह हज़ार रुपये चलेगा। अब उस दिन थोड़ा झटका लगा, मैंने कॉल बेचा, कॉल में लॉस हुआ, पुट बेचा, पूरा एकदम एनसेप वाला मार्केट उस दिन का था। But, uh, I would strongly say कि यार उस टाइम पे ना मार्केट बहुत ईजी था। उस टाइम पे आयरन कॉन्डोर आप 300 पॉइंट की रेंज बना के छोड़ दो और इजी पैसा देता था 19-20 तक, 19 तक तो खासकर 20 कोविड से पहले बहुत इजी पैसे बनते थे, कुछ नहीं करना होता था। तो उसके थ्रू मैंने पैसे बनाए हैं थोड़े बहुत, लेकिन ये पेनी प्रीमियम्स का जब लॉस हुआ तब I started कि नहीं थोड़ा और सीखते हैं और करते हैं, इसमें एडजस्टमेंट समझना स्टार्ट किया। एंड then वीकली वाले आयरन कॉन्डोर मैंने करने स्टार्ट किया और उससे पैसे बने। फिर, अ, बाई वीकली भी कुछ करा, उससे भी पैसे बने। एक चीज़ मैं जो थोड़ा मेरा एक्सपीरियंस है, मैं ट्रेडर्स का थोड़ा वो कर देता हूँ कि कितने तरह के ट्रेडर होते हैं। सबसे पहले आते हैं ऑप्शन बायर और डायरेक्शनल, ऑब्वियसली डायरेक्शनल करते हैं। फिर आ जाते हैं आपके ऑप्शन सेलर। उनको लगता है ना कि यार थीटा हिट कर रहा है तो option selling कर, करता, करना स्टार्ट करते हैं। अब option selling करते हैं तो भी डायरेक्शनल करते हैं, पुट बेच दिया, कॉल बेच दिया, और फिर ऑब्वियसली अगर पुट कॉल बेच रहे हो तो बड़े लॉसेस होंगे कभी ना कभी, और वो पेनी से ही स्टार्ट करते हैं। फिर वहाँ पे जब उनको हिट होता है तो फिर लगता है कि यार डायरेक्शनल नहीं काम कर रहा, नॉन डायरेक्शनल करते हैं, प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होगी, करेक्ट। तो फिर वो एक बड़ी रेंज लेके आयरन कॉन्डोर वही सेम पेनी बेच रहे होते हैं, फिर वहाँ पे भी पैसे बन रहे होते हैं, बन रहे होते हैं, और फिर एक दिन चला जाता है। और ये फैक्ट है, सबके साथ होता है, कोई आके ही नहीं बोल सकता नहीं Kundan तुम गलत बोल रहे हो, क्योंकि देखा है यार, सात साल हो गए, देखा है, हर तरह का मार्केट देखा है। फिर जब वो, जब वो भी लॉस हो जाता है ना नॉन डायरेक्शनल में भी, फिर लगता है कि नहीं अभी थोड़ा सा रिस्क मैनेजमेंट समझना पड़ेगा, ये लॉसेस इसमें प्रॉफिट नॉन डायरेक्शनल में है, लेकिन लॉसेस को टाइम रख, टाइम से काटना, रिस्क मैनेजमेंट करना, पोजीशन साइजिंग करना, तो पांचवा वहां पे आ जाता है जो एक डिसिप्लिन ट्रेडर जिसको हम बोलते हैं। एंड, uh, छठी कैटेगरी है ट्रेडर्स की जिसको ज़्यादा लोग एक्सप्लोर नहीं करते हैं, जिसको, uh, जो कि मैं बनना चाहता हूँ, I am in the way, I am on the way, process में हूँ, that is vega trader, right. Price आप ट्रेड करते हो, एक टाइम के बाद आप प्राइस नहीं, आप रेंज ट्रेड करते हो। प्राइस ट्रेड करने में थर्टी फोर्टी परसेंट प्रोबेबिलिटी है, रेंज ट्रेड करने में सिक्सटी सेवेंटी परसेंट प्रोबेबिलिटी है, लेकिन जब आप वेगा ट्रेड करते हो ना, वहाँ पे जो प्रोबेबिलिटी है, जो एक्यूरेसी है, that increase to seventy to eighty percent. And जो वेगा ट्रेड करते हैं वो शायद जैसे अर्निंग्स हो गए, लाइक, uh, आईवी क्रश रिजल्ट के बाद, uh, लाइक बजट के बाद जो आईवी क्रश होती है, किसी इवेंट के बाद आईवी क्रश होती है, या you are playing with the calendars, आप, आप, आप ऑलरेडी एक्सपर्ट हो कैलेंडर में, तो मुझे ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। बट मुझे ये लगता है कि एक जो टॉप लेवल है trading में, एक डिस्क्रिशनरी trading की बात मैं कर रहा हूँ, एल्गोज की मैं बात नहीं कर रहा, वहाँ पे एच एफ टी ए तक भी जा सकते हैं लोग, लेकिन डिस्क्रिशनरी में जो फाइनल स्टेप मुझे लगता है that is IV based trading. अगर आप वेगा को ट्रेड करने लगते हो तो फिर आप प्रॉफिटेबल तो बन जाओगे। तो मैंने, अ, नॉन डायरेक्शनल करी है, आज भी मैं करता हूँ, but still I aspire to be a vega trader and I take trades. मैं अभी रिसेंटली दो साल से मैं अर्निंग्स ट्रेड कर रहा हूँ, सारे ही क्वार्टर के अर्निंग्स ट्रेड करता हूँ, स्पेशली जो लिक्विड है, and I am making good money. इस, इस, इस अभी अर्निंग सेशन चल रहे हैं, तो ती-, अभी इन्फोसिस किया, विप्रो किया, अ, टी सी एस किया, अ, सब में पैसे बने। अ, Reliance वगैरह नहीं किया क्योंकि एक्सपायरी के पास थे तो मैंने अवॉइड किया। बट, अ, जो भी सुन रहा है इस पॉडकास्ट को, जो भी सुनेगा और वो अगर सक्सेसफुल होना चाहता है तो इक्विटी से स्टार्ट करो, स्विंग से करो, इक्विटी इंट्राडे कर सकते हो, धीरे धीरे option selling में आओ, और फिर लास्ट स्टेज में फोकस ही रखो कि मुझे वेगा ट्रेड करना है, और वो जिस दिन हो गए ना, आप पहुंच गए हो, आप, आप प्रॉफिटेबल हो जाओगे।
वेगा के ऊपर ना अ, मेरे ट्रेडर्स टॉक के पॉडकास्ट के ऊपर एक बड़े अच्छे स्पीकर आ रहे हैं,
हम्म हम्म।
उनको मैं स्पेसिफिकली इसी पर्पस के लिए लेके आ रहा हूँ, नो बुलशिट।
हम्म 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 हम्म।
जब आएगा ना मैं बताऊंगा उसको, एक बारी लुक करना।
प्लीज प्लीज बताना, मेरा बहुत इंटरेस्ट है। मैं आज के टाइम पे ना लाइक नॉलेज में सब कुछ करके देख लिया, लाइक कोई ऐसी स्ट्रैटेजी नहीं है मैंने नहीं करी है।
अब
लाइक जो भी पे ऑफ आप बनाना, मैं पे ऑफ देख के बता सकता हूँ कि क्या बन रहा है, कैसे बनाते हैं। जैसे एक ट्विटर पे अ, हैं, मैं नाम नहीं लूंगा अगेन, वो तीन लाख का कोर्स बेचते हैं और एक क्राउन कैलेंडर बनाते हैं ऐसे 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 करके, ठीक है। तीन लाख का एक सेटअप होता है और वो उसके स्ट्राइक्स हाइड करके ऐसा हाइप बना के रखा है। मैंने डाल दिया था एक दिन, तो उन्होंने मेरा डिलीट कर दिया ट्वीट कि ये तो स्ट्राइक के साथ डाल दिया। तो मेरा अभी नॉलेज इतना है कि आप पे ऑफ दिखाओ मैं बना दूंगा, चाहे कितना भी कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर।
यार वो तो पहले बनता होता था ना, वो तो पहले बनता होता था ना,
अभी भी करते हैं कभी कभी।
अब तो वो पॉसिबल ही नहीं है, उसका तो रियल निकलेगा ही नहीं कभी भी, जो मर्जी कर लो, बना भी लोगे तो भी उसका रिजल्ट वैसा नहीं निकलेगा। वही जिसके अंदर इस तरीके से बनता होता है,
नहीं फिर हाँ हाँ हाँ
वो एक डिफरेंट टाइप की वॉल रजी, रजीम में बनता होता था, अब तो उसको बनाना बहुत ज़्यादा वो हो गया हुआ है।
नहीं अभी भी बनता है रोहित भाई, अभी मैं दो तीन हफ्ते में दो बार मैंने ट्रेड किया और पैसे बने उसमें। थोड़ा आईवी, थोड़ा वो थीटा वेगा रेशियो उसका ज़्यादा होता है, वेगा का रेशियो ज़्यादा होता है उसका, थीटा का रेशियो थोड़ा कम होता है।
हम्म।
तो IV IV should be bullish अगर आप डिप्लॉय कर रहे हो तो। वो रहा तो है अभी, लेकिन मेरा बहुत मन है आईवी ट्रेड करने का, और आईवी में सीखता भी हूँ, अभी भी सीखता हूँ। और मार्केट में सीखना तो पड़ेगा आपको, हमेशा कंसिस्टेंटली सीखना पड़ेगा। अभी एल्गोस, हाँ हाँ बोलो।
बट फिर कैपिटल कैसे इंक्रीज की फिर?
हाँ ये जर्नी पे आते हैं, ठीक है। अगेन गुड क्वेश्चन। कैपिटल कैसे इंक्रीज करी, धीरे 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 करा। कोविड आया, कोविड में मैं घर आ गया। आ, 2020 में पहली ट्रेन चली थी जो दिल्ली से ना, उसमें अपने घर आ गए। एंड तब तक I was doing a profitable trader, एकदम प्रॉपर तरीके से मैं प्रॉफिटेबल ट्रेड कर रहा था। फादर को बताया कि ऐसा ऐसा है, तो मेरे एक आप कह लो बड़े पापा कह लो या जो भी कह लो, वो उनसे हमने काइंड ऑफ पापा ने बोला कि पैसे ले, और उनको उन हमने एक फिक्स रिटर्न का बोला कि रहे मेरे पेपर्स। पापा ने बोला कि पापा बहुत सपोर्टिव थे मेरे इस मामले में, तो पापा बोला कि ये ले पेपर्स, ठीक है, हम आपको फुल गारंटी दे रहे हैं, फुल सिक्योरिटी दे रहे हैं, इनकेस, मतलब एक तरह से लोन लेना, राइट, इट्स नॉट पीएमएस, मतलब कोई आके नहीं बोले अरे पीएमएस कर रहा है, भाई लोन ले रहे हैं हम, दस परसेंट के एक फिक्स इंटरेस्ट रेट पे हमने लोन लिया। एंड एट दैट टाइम मैं कवर्ड कॉल वगैरह ज़्यादा uh, मैं इंटरेस्टेड था और ऑप्शंस सीख चुका था, तो मेरे को कॉन्फिडेंस था कि मैं कर लूँगा। और मैंने दस लाख रुपए मैंने वहाँ से लिए लोन पे at a ten percent interest rate. I never suggest to do that, कभी भी नहीं बोलूँगा। मेरे पीछे मेरे पापा खड़े थे, वो उनको पता था कि इसमें क्या रिस्क है, और मेरे फादर पहले बिजनेस में कितने लाइक पचास लाख माइक्रो फाइनेंस में डुबा चुके थे, मतलब डूब चुका था, और भी चीज़ें और भी बिजनेस में वो कोलैप्स कर चुके थे। तो ही यूज टू कि ठीक है यार लेते हैं रिस्क, देखा जाएगा। तो वो बैकअप था तो मैं ले पाया, नहीं होता तो शायद कभी नहीं ले पाता।
तो मैं जो लोग भी दे तो ये मैं सोचना कि चलो इसने लोन से शुरू किया था अपने भी कर सकते हैं ना, नहीं मत करना भाई, प्लीज़ मत करना। अ, मेरे फादर थे वैसे तो उन्होंने, मैं, मेरी हिम्मत हुई, अदरवाइज तो कभी नहीं होती कि लोन पे लेके काम करना। एंड then वहाँ से मैंने पैसे बनाए एंड धीरे धीरे फिर मैं, अ, अभी मैं बोलूँगा, मैं, मैं, मैं कोर्सेज भी बेचता हूँ, मतलब कोर्सेज भी है मेरे, आठ आठ महीने मैं पढ़ाता हूँ, तो थोड़े पैसे वहाँ से आने लगे एंड कुछ मेरी सेविंग्स भी थी, तो धीरे धीरे करके आज के टाइम पे मेरी बहुत ज़्यादा कैपिटल नहीं है, 27 लाख की मेरी खुद की कैपिटल है, मैं वही ट्रेड करता हूँ। और लास्ट के 3-4 साल में मैंने वहाँ से धीरे धीरे करके ये कमाया है, राइट। एंड तो इनिशियली वो जो मुझे मेजर चंक था ना वो वहाँ से मिला। बीच में मैंने और भी पैसे से ट्रेड करा, बट अगेन जो आपको खुद के पैसे से ट्रेड करने का जो सुकून है ना, जो पीस ऑफ माइंड, आप कम पैसे कमाते हो लेकिन आपको कम पैसे मिले, लेकिन पीस ऑफ माइंड होता है, अब रात को अच्छी नींद आती है। तो मेरा जो, अगर आप पूछोगे, हाँ हाँ बोलो।
एक बात हमेशा याद रखना Kundan, कभी भी कैपिटल के ऊपर ना, मतलब कि अपनी always feel proud of your capital, ठीक है। मार्केट के अंदर से पैसा बनाना, उसको बड़ा करना क्या होता है, I know that thing, ठीक है। So you know when you are telling this ना कि 10 लाख से you reach to 27 lakhs जैसे भी पहुँचे, I know how tough it is. लोगों को ये बात सम, लोगों को, लोगों को ये बात, लोगों को ये बात समझ में नहीं आती कि, अ, stock market से पैसा निकालना कोई बच्चों का खेल नहीं है।
नहीं तो इसको पहुँचने में सर 3 साल लगे भी हैं, तीन साढ़े तीन साल लगे भी हैं। हम्म।
ये, ये, अ, मैं बार-बार इस चीज़ को बोलता हूँ एंड इट इज़ टेकन, लोग बोलते हैं कि हमेशा रिस्क मैनेजमेंट की बात करता रहता है, रिस्क मैनेजमेंट, मेरी शादी हो गई है, मेरे बच्चे हैं, मुझे पता है रिस्क मैनेजमेंट क्या होती है। I have been in, I have been in that position.
क्या होता है?
Uh, today I wish nobody should face that thing. I, I think I told you about it also. ठीक है?
हाँ अभी लास्ट सेशन जब हमारा, हाँ पहले आप बोलो।
सो, मैंने बताया था आपको।
हाँ।
एंड किसी को अगर लगता है कि in the world of trading you are making easy money, you are not. You are trading against people who are more knowledgeable than you, against computers who are much faster than you, ठीक है, with against people who have more money than you, more access than you. So if you think that, uh, you are in a very easy profession, you are not.
नहीं, और आज के टाइम पे तो बिल्कुल भी नहीं,
हाँ, आज के टाइम पे तो बिल्कुल भी नहीं, ठीक है, बिकॉज एवरी 6 मंथ्स तो यहाँ पे मार्केट हमारी चेंज हो जाती है।
बिल्कुल भी नहीं। चेंज हो रही है, जितनी जितनी स्पाइक्स है अभी डिफिकल्ट हो गया। पहले 21 तक, इवन 2022 तक ना बहुत अच्छे पैसे बने हैं, बहुत अच्छी आईवी थी।
Yeah.
मैं हफ्ते के 4% 5% 8-8% भी मैंने बनाए।
कितने मैसेजेस आ रहे हैं, कितने मैसेजेस आ रहे हैं अभी ट्विटर के ऊपर जब एवरी डे समबडी इज सेइंग कि I quit trading today, my account is gone.
हाँ, correct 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 correct, ये बहुत ज़्यादा हो गया।
We are standing tall in that ना, we are standing tall in that ना।
हम्म।
लोगों को एक बात नहीं समझ में आती कभी भी trading के अंदर कि जब आप कह देते हो ना एक टाइम पे आके, right now this market is beyond my understanding, I don't want to trade it, I don't want to trade it.
Correct, correct,
You are not accepting defeat, but you are saying कि जब मेरी पिच पे गेम आएगी मैं तब खेलूँगा, मुझे नहीं खेलना।
करेक्ट।
किसने बोला युधिष्ठिर बनने के लिए वहाँ पे जाके?
<laughs> बात सही है, एकदम बात सही है। मैं टोटली एग्री करता हूँ कि आज के टाइम पे तो मतलब बहुत डिफिकल्ट हो गया। Trading is the most difficult job I believe. मतलब बहुत लोगों को इजी लगता है, और ये पता है इजी क्यों बना है? ये इंस्टाग्राम और यूट्यूब की वजह से बना है। जो फेक अकाउंट्स, जो क्लोन ऐप है ना, इन्होंने दिखाया है कि देखो हमें आईफोन खरीदना है, हम मॉल के सामने ट्रेड किया, 1 लाख आ गया, चलो आईफोन खरीद लेते हैं। अरे हलवा है क्या, लाख रुपए कमा लिया। तो इसकी वजह से बहुत मिसगाइड हो रहा है लोग, बहुत ही ज्यादा, मतलब मैं क्या बोलूँ इस पे, इस पे बातें करेंगे तो पूरी रात खत्म हो जाएगी, बट बातें नहीं हो पाएगी।
आगे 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 आगे।
तो मतलब बेसिकली मैंने वहाँ से स्टार्ट किया, मेरे फादर का बैकअप था एंड मैंने फिर उनको पैसे वापस कर दिए, अ, कुछ करके, पापा ने भी कुछ पैसे दिए उसमें, एंड मैं अभी अपना खुद ट्रेड करता हूँ, कुछ नहीं करता, एंड, uh, बहुत पीसफुली ट्रेड कर रहा हूँ। एंड, uh, और क्या, दैट्स इट। इतनी जर्नी थी trading कर रहा हूँ। अभी भी मैं I am still learning IV वाला जो मैंने बताया कि मेरा ड्रीम है कि मैं फुल टाइम वेगा ट्रेडर बन सकूँ। अभी के टाइम पे
Just keep an eye, just keep an eye out on my Traders Talk. I really wish, मतलब वो जो, वो जो एक एपिसोड मैं लेके आ रहा हूँ ना, उसको थोड़ा टाइम लगेगा आने को, but that content will be mind blowing, just for the IV people.
नहीं, मैं जरूर देखूँगा, मैं, मैं जरूर देखूँगा।
Because मैं, मैं कुछ ना एल्गो, मैं कुछ फंड मैनेजर्स को जानता हूँ, ठीक है, उनको मैंने स्पेसिफिकली रिक्वेस्ट किया, मैंने कहा you have been in the market for such a long time, ठीक है, अ, आपने सब देखा हुआ है, जीरो डी टी ई भी देखा हुआ है, ठीक है, आप लोगों ने लेवरेज भी देखा हुआ है।
हम्म।
मैंने कहा जब आप ट्विटर के ऊपर बैठ के इन सारी चीज़ों को देख के हंस रहे होते हो, ठीक है, कि ये <laughs> क्या कर रहे हैं सारे के सारे, तो What is one thing in your mind that you से कि यार काश मैं इनको बता पाता, पर छड़ आपा ने की लेना, मेरे को क्यों, मेरे, मैं क्यों बताऊँ, मेरे को क्या पड़ी हुई है बैठ के।
हम्म। <laughs> हाँ। कि तुम <laughs>
तो बोलते ठीक है, बोलते ठीक है, बोलते ठीक है, then, then we will tell you about that thing, that is
सही बात है। नहीं, नहीं, मैं, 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 मैं श्योरली देखूँगा। आई बिलीव इन लर्निंग। मतलब मेरी एकेडमिक्स, मैं डीयू से पास आउट हूँ, बट 49% आया, मैं 12th में फेल हूँ, तो मेरी एकेडमिक्स अच्छी नहीं है, but I still, uh, uh, listen podcast all the time. Mostly मेरे trading आवर्स में भी मैं पॉडकास्ट सुनता हूँ, तो मेरे को है नॉलेज लेना है। और आई बिलीव कि इन मार्केट अगर आप लगातार इवॉल्व नहीं हो रहे हो, लगातार नई चीज़ें नहीं सीख रहे हो, तो एक चीज़ पूरी ज़िंदगी काम नहीं करने वाली है। और आज भी रोहित भाई मैं बताता हूँ कि 7 साल हो गए, मार्केट मुझे हर 6 महीने के बाद एक जोर का थप्पड़ मारता है, बहुत जोर का, और वो थप्पड़ से ना आँख खुलती है कि यार कुछ तो अभी तो मुझे कुछ भी नहीं आता, मुझे तो अभी बहुत कुछ सीखना है। अभी रिसेंटली ये थप्पड़ मुझे लगा था 17 जनवरी को, ठीक है, जब banknifty में चौदह पंद्रह सौ पॉइंट का गैप डाउन हुआ और मेरी बहुत बड़ी पोजीशन थी, वन पॉइंट टू सी आर के आसपास की पोजीशन थी, एंड, uh, मैं बच गया। I just lost around seventy five thousand. उस दिन मुझे लॉस हो सकता था बीस पच्चीस लाख का, and that is the day. और आज का दिन है कि मैं कभी भी एच पी टी यानी हा-, जिसमें बड़े लॉसेस होते हैं ना, वो ट्रेड करता ही नहीं हूँ। या तो आयरन फ्लाई कर रहा हूँ, या तो रेशियोज कर रहा हूँ, या तो कैलेंडर्स में कर रहा हूँ, बट कोई भी, कोई भी ऐसी पोजीशन लेके जानी नहीं है कि मेरे को वो, वो, वो मंजर देखना। मैं जो वॉर बोलते हैं ना, वी आर, कि max risk, how much you can lose at the worst case, uh, scenario, तो पाँच से छः परसेंट। वो अपने ने जो हमारी, अ, पॉडकास्ट हुई है trading स्ट्रैटेजी वाले, उसमें हमने इस पे ज़्यादा डिस्कस करा। मैं पूरा एम्फेसिस यही पे था, पूरा एम्फेसिस इसी पे था कि भाई कुछ भी करो, पैसे बचा के रखो, वो रहेंगे तो तुम पैसा बना लोगे।
बहुत किया, बहुत, बहुत। गाइस ये वीडियोस आपके, ये वीडियो आपके पास पहले पहुंचने वाला है, ठीक है, वो वीडियो थोड़ा सा बाद में पहुंचेगा, मेन कोर्स हमने बचा के रखा हुआ उसके अंदर।
ठीक है, ठीक है, कोई नहीं, आप वो आपका कंटेंट आपको जैसा शेयर करना है, बट हाँ मतलब आई बिलीव कि Capital,
एनीवेज, uh, Kundan एक मिनट ज़रा यहाँ पे ना, I think मेरी तरफ से भी कुछ। So guys, um, this is how the journey of a real trader looks like, ठीक है। ये जो आप लोगों को, अ, इंस्टाग्राम के ऊपर एक फेक प्रॉफिट लॉस की स्टेटमेंट दिखा देते हैं, ठीक है, या फिर सिलेक्टिव डेज के ऊपर दे टेल यू कि हमने ये बताया था यहाँ चला गया, इस तरीके से नहीं होता है, ठीक है। इस चीज़ को हमेशा याद रखो। So before we close this session, um, Kundan, is there something that you will like to share with my viewers today?
Just दो बातें मैं लास्ट में बोल कर ख़त्म करूँगा। पहली बात कि सब सीखना चाहते हैं मार्केट में, और सीखने की खोज में हम निकलने, हम निकलते हैं कि ट्रेडर्स कोई मेंटर हमें मिल जाए। अब मेंटर्स भी वहीं पे स्कैम होता है, और वही मेंटर आपको सही मेंटर मिल गया, जैसे मुझे सही मेंटर्स मिले, ठीक है, तो मैं बेहतर हो गया। मैंने कभी, मेरा ऐसा नहीं हुआ कि मैं बहुत बर्बादी वाली कंडीशन में गया, मैं, मेरी किस्मत अच्छे कर्म बोल लो, जो भी बोल लो, मेरा सही गया। बस एक चीज़ बोलूँगा कि जब भी मेंटर वाली बात आती है ना, तो एक चीज़ याद रखो, दो तरह के लोग आएंगे। एक जो आपको अपना पैसा दिखाएंगे, अपना लाइफस्टाइल दिखाएंगे, अपना बड़ा-बड़ा एम टी एम दिखाएंगे, राइट, और मतलब फुल ऑन शो ऑफ, बड़ी महंगी कार्स दिखाएंगे, और उससे वो आपको ल्योर करेंगे कि देखो हमने ये करा है, तुम भी कर सकते हो, हमारा कोर्स ज्वाइन करो। एक वो है, और दूसरा वो सिर्फ अपना काम दिखाएगा कि वो अपने ट्रेड शेयर करेगा, वो अपना, वो आपको यूट्यूब पे सिखाएगा, वो शो ऑफ में बिलीव नहीं रख रहा है, ठीक है। तो आप जो ये पहली कैटेगरी है ना, जो शो ऑफ करे, उससे दूर रहो। जितना दूर रहोगे, अगर कोई भी पैसा आपको दिखा रहा है, शो ऑफ कर रहा है ना, वो आपको बना रहा है बेवकूफ, और उसको बस वही वो ट्रैप है आपके लिए, तो उससे दूर रहना चाहिए। रियल मेंटर वही है। आप मतलब बेसिक है कि काम देख के इंप्रेस हो, ना कि पैसा देख के। अगर आपको लगता है बंदे का काम सही है ना, वो नॉलेजेबल है, उसकी बातें सही है, वो सिर्फ और सिर्फ नॉलेज फोकस्ड बातें करता है, राइट, वो जो भी Social Media प्लेटफॉर्म्स पे हो, तो उस पे जाओ, ना कि, कि आ, मेरा पोर्टफोलियो इतना बड़ा है, मैंने इतने पैसे कमा लिए, मेरी इतनी बड़ी कार है, मेरा इतना बड़ा घर है, मैं दुबई में रहता हूँ, एंड ऑल, सब बकवास है, ठीक है। एमटीएम देख के पीछे गए तो वो एक होता है ना कि, आ, हड्डी अटका दी गई हो, आप उसको दौड़ रहे हो, कभी कैप्चर नहीं कर पाओगे आप उसको और पीछे दौड़ते रहोगे। तो वो चीज़ कभी मत करो, उस चीज़ से बच के रहो। ये हो गया पहली चीज़ कि मेंटर सही सही कैसे चुने, राइट। दूसरा जो मैं बोलूँगा ना कि यार ऑप्शंस मत शुरू करो, इक्विटी से स्टार्ट करो, दैट टू स्विंग। फिर इंट्राडे करना है तो कर लो, उसके बाद ऑप्शंस में जाओ ना तो बाइंग मत करो प्लीज। option buying में मैं नहीं कहता कि option buying से पैसा नहीं बनता है, the but the probability of making money through option buying is very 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 less. मतलब दस हजार में एक बंदा होगा जो पैसे बना रहा होगा option buying में, नहीं तो नहीं बनाते हैं लोग। और हाँ, और, और रिस्क मैनेजमेंट इज एवरीथिंग, मतलब capital protection should be your first and foremost priority.
एग्जैक्टली।
And the third thing कि option selling सीखो, स्पेशली जीरो डी नहीं, इंट्राडे नहीं, पोजिशनल। पोजिशनल में आप लीप ईयर तक भी जा सकते हो। एक सिंपल सी, अगर मैं एक लीप ईयर की स्ट्रैटेजी अभी जस्ट मैं बता देता हूँ कि जब कभी भी निफ्टी ना दस परसेंट गिरे, जब कभी भी निफ्टी दस परसेंट गिरे ना, एक दिसंबर एक्सपायरी का ना स्प्रेड बना लो, डेबिट स्प्रेड। दो हज़ार आठ के बाद बैक टेस्ट कर लेना रोहित भाई, आज तक उसने कभी लॉस नहीं दिया।
चेक करके देखता हूँ इतना लंबा यार मैं इतना लंबा नहीं सोचता हूँ बिकॉज अपने को तो इस मंथ से मतलब है।
ठीक है, आप कर लो।
<laughs> सबसे पहले।
हाँ, बट मत, मत, लीप ईयर मैं बहुत अच्छा ट्रेडर हूँ, लीप ईयर में मैं ट्रेड करता हूँ। जब भी मुझे अपॉर्चुनिटी, जब भी मुझे इंडेक्स में दस परसेंट गिरावट मिली ना, मैं पक्का एक डेबिट स्प्रेड बनाता हूँ, वन इज टू टू ऐसे करके।
ओके।
तो वही है कि आप
उस उसको तो हम लोग अपने सेकंड सेशन में सीखेंगे फिर।
कर लेंगे, कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। उसकी दो हज़ार आठ के बाद एक भी ऐसा ईयर नहीं दिखेगा जिसमें आपको लॉस है। बहुत सिंपल है। तो पोजिशनल में जाओ, इंट्राडे आज मैं नहीं कहता, आज से दो, अगर आप दो हज़ार बीस में हमें शूट कर रहे होते ना, मैं बोलता इंट्राडे करो, लेकिन अभी हम जो शूट कर रहे हैं ना, आज का मार्केट डायनामिक बहुत डिफरेंट है। आई वुड नेवर से कि इंट्राडे जाओ, ऑल्दो मैं I am not intraday trader, but आज के टाइम में ना इतनी स्पाइक्स हैं, बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट होने वाला है।
अरे यार अभी रुको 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 रुको, ट्रेडर्स टॉक में एक सेशन और आ रहा है, उसके अंदर ये भी बताएंगे कि जीरो डीटीई को कैसे ट्रेड करना है। क्या बात है,
ठीक है, मैं हाँ हो सकता है, मैं अपने देखो रोहित भाई, मैं अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, ठीक है, मैं गलत हो सकता हूँ,
आपका एक्सपीरियंस गलत नहीं, आपका एक्सपीरियंस गलत नहीं है, ठीक है। द थिंग इज, जब मैंने इस ट्रेडर्स टॉक को करना शुरू किया है and the kind of people I have started to meet, because, uh, being a trader, being having some connection with people जो मैंने ओवर द ईयर्स बिल्डअप किए थे, ठीक है, uh, मेरे लिए एक बहुत ज़्यादा बड़ी हेल्प हुई है इस चीज़ के अंदर।
करेक्ट,
एक इतनी वैरायटी मेरे को सीखने को मिल रही है, इतना, इतना एक्सपोजर मिल रहा है लर्न करने का। You taught me one thing that day, ठीक है, लेडर कैसे करना है ढंग तरीके से, ठीक है। Somebody told me zero D T E कैसे करना है, ठीक है। एक बंदा आया, उसने मुझे एफ एन ओ का डाटा और एक्स्ट्रा तरीके से किस तरीके से करना है, ठीक है। So I am in love with this podcast now, ठीक है, नॉट बिकॉज कि कौन कितना व्यू कर रहा है इस चीज़ को, बट मेरा होराइजन कितना इंक्रीज होता जा रहा है उस चीज़ के ऊपर।
कर सकते हैं, आप सीख रहे हो। करेक्ट, बात सही है।
सो आपने कितनी बारी बोल दिया कि मुझे ये चीज़ करनी है, ये चीज़ करनी है, मैंने कह दिया मैं लेके आ रहा हूँ ऑलरेडी.
मैं देखूँगा, I am very excited for it.
<laughs> So, so I think let's stay tuned.
ठीक है, बहुत एक्साइटेड हूँ। हाँ।
And Kundan, thanks a lot. We are, uh, shooting this thing right now at 12:45 PM, 12:37 PM, ठीक है?
12:37 <laughs>
And बाहर तूफान चल रहा है, ठीक है?
एएम।
So I think और and since you, uh, मुझे अभी इन-लॉज के उधर जाना है, ठीक है?
ओ। हाँ।
So I think that's enough for today, ठीक है?
ठीक है, ठीक है। आ, आ, बस मैं इतना बोलूँगा, thank you so much, literally thank you.
या
I, I really enjoyed this. मतलब मैंने इतना दिल खोल के अपनी trading के बारे में लास्ट के 5-6 साल में कभी नहीं बात करा है, सीरियसली।
मैंने कहा था ना मजा आएगा, मैंने कहा था ना मजा
तो आई रियली एंजॉय इट। मतलब होता ना कि आप भरे पड़े होते हैं और कोई तो पूछ लो। <laughs> तो मजा आया।
मैं अभी भी मेरे से अगर अभी भी मेरे से कोई पूछता है ना कई बारी कि यार रोहित हम लोग Traders Unabridged में आएँगे, करना क्या है? मैं कुछ नहीं करना है, हम लोग शो स्टार्ट करेंगे, फिर वहाँ से देखेंगे कहाँ जाना है, इट इज अबाउट यू।
हाँ, करेक्ट। और वो आपने फ्रीडम दिया तो वो करके बहुत मजा आया।
चलो मजा आएगा इसके ऊपर। हाँ
एंड सच में थैंक यू सो मच इसके लिए, तो मतलब सच्ची वाला thank you and I really enjoyed it. And हम कनेक्ट करते हैं एंड फिर, अ, फिर कभी दूसरे पॉडकास्ट में मिलेंगे, ठीक है?
चलो बिल्कुल ठीक है, चलो thank you, या बाय।
चलो, okay, thank you, bye bye, take care.